कहानी की शुरुआत होती है और हमें दिखाया जाता है फीरो सिटी के पब्लिक स्क्वायर के यहाँ पे, जहाँ पे बेक्विंग यहाँ पे ताइशून को कहती है कि लगता है वहाँ पे कुछ सेलिब्रेशन हो रही है, पर वहाँ मुझे लगता है कि एक ट्रेजर है। तो ताइशून कहता है कि तो फिर चलो देखते हैं कि आखिरकार वहाँ पे है क्या। और ये होती है एक तलवार, जिसे देख के ताइशून काफी ज्यादा हैरान हो जाता है। यहाँ पे फिर सभी लोग बात कर रहे होते हैं कि आखिरकार इस बार इस तलवार को कौन उठा पाएगा, पांच ग्रेट फैमिली में से आखिरकार कौन सा मेंबर होगा जो कि इस ट्रायल को पास कर पाएगा, पर किसी को भी कुछ नहीं पता होता है। तब यहाँ पे एक बूढ़ा इंसान कहता है आखिरकार क्या ही बदल जाएगा अगर किसी ने उस स्वॉर्ड को बाहर निकाल लिया तो मेरी पूरी जिंदगी निकल गई, पर आज तक कोई भी उस स्वॉर्ड को बाहर नहीं निकाल पाया है। तो यहाँ पे बेक्विंग इसे पूछती है कि अंकल क्या वो स्वॉर्ड इतना ज्यादा इनक्रेडिबल है? ये कहता है कि हाँ, लगता है लड़की तुम बाहर की हो, इसी वजह से तुम्हें इसके बारे में ज्यादा कुछ नहीं पता है। इस स्वॉर्ड के बारे में फीरो सिटी में हर कोई जानता है, ये स्वॉर्ड ऑफ ब्रेव है जो कि एंशिएंट टाइम का एक वेपन है और एक हजार साल से ये इसी जगह पे अटका हुआ है। काफी सारे लोगों ने ट्राई किया इसे निकालने का, पर कोई भी इस स्वॉर्ड को अब तक नहीं निकाल पाया है। और इतने साल बीत जाने के बाद मुझे लगता है कि अब वो लेजेंडरी ब्रेव मैन अब कभी भी नहीं आने वाला। तभी यहाँ पे बेक्विंग ताइशुन से पूछती है कि आखिरकार क्या हुआ, आखिरकार तुम उस स्वॉर्ड को इतनी देर से क्यों देख रहे हो? तो ताइशुन कहता है कि लगता है कि मैंने इस स्वॉर्ड को कहीं पे देख रखा है पहले। कहानी फिर पांच हजार साल पहले जाती है, जहाँ पे हम कुछ cultivators को देखते हैं जो कि कहते हैं कि ये स्वॉर्ड ट्रेजर है हमारे फोर स्वॉर्ड वैली का और ये आपकी हेयर को सिर्फ छूते ही काट देता है। इसकी शार्पनेस काफी ज्यादा अच्छी है। ये स्वॉर्ड दूसरे स्वॉर्ड से काफी गुना ताकतवर है और इस स्वॉर्ड को मैं उसके मास्टर से मिलाने के लिए आया हूँ। साथ ही साथ ये स्वॉर्ड ट्रांसफर हो जाती है असुर ड्रैगन में और अपने मास्टर को प्रोटेक्ट करती है। मैं आपके ऊपर भरोसा कर रहा हूँ और मुझे पता है कि इस स्वॉर्ड को चलाने के काबिल और कोई भी नहीं है आपके अलावा। ताइशुन फिर बेक्विंग को बताता है कि दरअसल ये मेरी स्वॉर्ड है, मुझे कभी नहीं लगा था कि ग्रेट वॉर के बाद मुझे यहाँ पे मिलेगी। बेक्विंग कहती है क्या ये सचमुच तुम्हारी स्वॉर्ड है? ये कहता है कि हाँ, मुझे इसका नाम भी याद है, इस स्वॉर्ड का नाम है होलोंग। ताइशुन फिर उस स्वॉर्ड को लेने के लिए जाने लग जाता है, पर यहाँ पे दो गार्ड उसे रोक लेते हैं और कहते हैं कि आखिरकार तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस जगह को एंटर करने की, ये जगह सिर्फ स्पेशल लोगों के लिए, यहाँ पे सिर्फ ग्रेटेस्ट फैमिली के लोग एंटर कर सकते हैं। बेक्विंग फिर इन्हें कहती है कि तुमने कहा था ना कि तुम्हें ब्रेव हीरो की तलाश है, ये वही ब्रेव हीरो है जो कि उस स्वॉर्ड को इस जगह से बाहर निकाल सकता है। ये लोग इनकी बात का विश्वास नहीं करते और इसके ऊपर हंसने लग जाते और कहते कि आखिरकार तुम्हें क्या लगता है ये कौन है, एक हजार साल से इस स्वॉर्ड को कोई भी बाहर नहीं निकाल पाया है, लगता है तुम दोनों का दिमाग खराब हो गया है जिसे लगता है कि कोई भी होली स्वॉर्ड को बाहर निकाल सकता है। ये लोग फिर इन्हें बताते हैं दरअसल इन्हें स्वॉर्ड निकालने के लिए सबसे पहले ट्रायल ऑफ ब्रेव को पास करना पड़ेगा और उसके लिए इन्हें एक फैमिली की रिकमेंडेशन लेनी पड़ेगी, जिसके बाद ये स्वॉर्ड को बाहर निकाल पाएंगे। पर यहाँ पे लोग कह रहे होते हैं कि ये दोनों तो फोर ग्रेटेस्ट फैमिली से लग नहीं रहे, लगता है ये काफी बड़े ट्रबल में आने वाले हैं। ये गार्ड फिर इनसे कहता है क्या तुम मुझे बता सकते हो कि आखिरकार फीरो सिटी के कौन से ग्रेटेस्ट फैमिली से तुम बिलोंग करते हो? अगर तुम किसी भी फैमिली से बिलोंग नहीं करते तो तुम इस ट्रायल में हिस्सा नहीं ले सकते हो और इसका मतलब मुझे तुमसे तमीज से बात करने की कोई जरूरत नहीं है, है कि नहीं? तो यहाँ पे ताइशुन कहता है कि अगर मैं फोर ग्रेट फैमिली का हिस्सा नहीं हूँ तो क्या हुआ, आखिरकार तुम दोनों मुझे कैसे रोकोगे? ये दोनों फिर इसे लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। तभी यहाँ पे कैथरीन आ जाती है। वो कहती है कि आखिरकार तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमारी स्टीव फैमिली के कैसे इतनी बदतमीजी से बात करने की। ये दोनों फिर कैथरीन को कहते हैं कि हमें माफ कर दीजिए, हमें पता नहीं था ये आपके फैमिली के गेस्ट है, हमें माफ कर दीजिए। वहीं पे लोग सोच रहे होते कि आखिरकार स्टीव फैमिली के एल्डेस्ट डॉटर से इस कंट्री बबकिन ने कॉन्टेक्ट कैसे स्टैब्लिश किया। कैथरीन फिर ताइशुन से कहती है कि ताइशुन क्या आप ट्राई करना चाहते हो स्वॉर्ड को बाहर निकालने के लिए? ये कहता है कि हाँ, पर ये दोनों मुझे करने नहीं दे रहे हैं। कैथरीन इसे बताती है कि अगर फीरो सिटी के रूल से चले तो आपको ट्रायल को पास करना पड़ेगा ताकि आप क्वालिफाई कर सको स्वॉर्ड को बाहर निकालने के लिए, और मुझे माफ करना मैं इस रूल को चेंज नहीं कर सकती क्योंकि ये सदियों से चलता आ रहा है। तो ताइशुन कहता है कि आखिरकार ये किस तरह का रूल हुआ। तभी बेक्विंग इसे कहती है कि तुम्हें जल्दी करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि उस स्वॉर्ड को तुम्हारे अलावा कोई भी बाहर नहीं निकाल सकता। ये ट्रायल काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, हमें कुछ समय रुक जाना चाहिए और यहाँ पे लोकल मार्केट्स में दूसरे ट्रेजर्स को ढूंढना चाहिए, वो बेहतर रहेगा हमारे लिए। पर इससे पहले ये लोग जाते यहाँ पे कैथरीन ने कहती है कि दरअसल मैं मेंबर हूँ फोर ग्रेट फैमिलीज की, इसी वजह से मैं तुम्हारे लिए रिकमेंडेशन लेटर ला सकती हूँ जिसके बाद तुम ट्रायल में हिस्सा ले सकते हो। ताइशुन इसे पूछता है कि उसके लिए मुझे पैसे देने पड़ेंगे क्या? ये कहती कि नहीं, तुम्हें पैसे नहीं देने पड़ेंगे। तो ये कहता है कि ऐसी बात है तो फिर ठीक है, इसके लिए भी एक लेटर लिख दो क्योंकि वो भी मेरे साथ है। तो कि ये कहती कि ठीक है। वहीं पे कैथरीन सोच रही होती है कि ये लड़की काफी ज्यादा सुंदर है, कहीं इन दोनों का कोई रिलेशनशिप तो नहीं चल रहा है। हमें फिर कुछ दिन बाद दिखाया जाता है पीरो सिटी के बाहर घोस्ट वैली के यहाँ पे, जहाँ पे बेकिन और ताइशुन आ चुके होते हैं पार्टिसिपेट करने के लिए। तभी यहाँ पे एक लड़की कहती है कि सारे पार्टिसिपेंट्स लगता है आ चुके हैं ट्रायल के लिए, इसका मतलब अब मैं अनाउंस कर सकती हूँ यहाँ के रूल्स क्या है। ये फिर इन सबको बताते कि इस ट्रायल के लिए आपको घोस्ट वैली के एकदम अंदर जाना पड़ेगा जहाँ से आपको डीमन कोर्स को बाहर लाना है। डीमन कोर्स डीमन बीस्ट का सबसे महंगा ट्रेजर होता है और वो काफी ज्यादा हाई वैल्यू वाला होता है। होली चर्च ने डीमन बीस्ट के साथ डीमन कोर्स को छोड़ रखा है जो कि ग्रेड थ्री के है। ये लड़की रैंक बी की एक प्रीस्ट होती है और ये होली चर्च के लिए काम करती है। इसका नाम मेल होता है। मेल फिर इन सबको बताती है कि कल बारह बजे तक जो भी डीमन कोर्स को यहाँ पे ले आएगा वो स्टाइल को पास कर लेगा। यहाँ पे फिर लोग बोलने लग जाते हैं ये तो काफी ज्यादा डेंजरस है, ग्रेड थ्री का डीमन बीस्ट, हम मारे जा सकते हैं। तभी यहाँ पे एक लड़का कहता है कि मुझे लगा था कि ट्रायल इससे ज्यादा डिफिकल्ट होगा, ऐसे लेवल तो ओनेसिस फैमिली काफी आसानी से क्लियर कर सकते हैं। ये लड़का ओनेसिस फैमिली का होता है और उसका नाम काल होता है और उसका रैंक सी होता है। तभी यहाँ पे एक लड़का कहता है कि तुम्हें इतना घमंड दिखाने की कोई जरूरत नहीं है, ये ट्रायल तीन साल में एक बार होता है और ये अगर इतना ही आसान होता तो यहाँ पे इतने कम लोग नहीं आए होते पार्टिसिपेट करने के लिए। अगर तुम यहाँ पे फेल हो गए तो तुम्हारी फैमिली को बदनामियों का सामना करना पड़ेगा। और हम देखते हैं इसका नाम मेयर होता है और ये रैंक सी का हंटर होता है और ये डाउट फैमिली से होता है। यहाँ पे फिर लोग बात करने लग जाते हैं कि ये दोनों काफी ज्यादा जीनियस है, इन दोनों को एक दूसरे से लड़ते हुए देखने में काफी ज्यादा मजा आने वाला है। टॉम फैमिली लीडिंग फैमिली है फेरो सिटी की, जो कि काफी ज्यादा ताकतवर है और साथ ही साथ मेयर भी काफी ज्यादा इंटेलिजेंट है। वो क्या पता स्टाइल को पास करके उस स्वॉर्ड को बाहर भी निकाल दे। मेयर फिर काल की आंखों में देखते हुए कहता है कि देखा ये लोग भी मानते हैं एक न्यूकमर की तरह मैं तुमसे ज्यादा ताकतवर हूँ।
और तुम कभी भी मेरी बराबरी नहीं कर सकते हो। वहीं पे काल सोच रहा होता है कि ये सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर है मेरा, पर इसे इतना ज्यादा सांस नहीं दिखाना चाहिए, क्योंकि डीमन कोर को ऑब्टेन करना तो सिर्फ शुरुआत होगी और वहां से जो जिंदा लौटेगा वही इस ट्रायल को सचमुच पास कर पाएगा। काल फिर यहाँ से जाने लग जाता है, पर ताइशुन इसे देख के सोचता है कि लगता है कैथरीन ने इसके बारे में मुझे कुछ बताया था। दरअसल कैथरीन ने इसे कहा था कि ओनेसिस फैमिली हमेशा हमारी फैमिली से लड़ते रहती है और खासकर कि वो काल वो काफी ज्यादा क्रूअल है, वो किसी की बात नहीं सुनता है और जब तुम अंदर जाओगे तो उससे बिल्कुल भी लड़ने की कोशिश मत करना क्योंकि वो काफी ज्यादा डेंजरस हो सकता है। तो ये कहता है कि ठीक है मैं सब कुछ समझ गया। इनका ट्रायल फिर चालू हो जाता है जहाँ पे काल और मेयर आगे बढ़ने लग जाते हैं, पर ये लोग देखते हैं इनके सामने दो रास्ते आ जाते हैं। एक तरफ लाल कलर की रोशनी आ रही होती है और दूसरी तरफ पूरी तरह जड़ें फैली होती है। तो यहाँ पे जितने भी लोग होते हैं वो राइट का रास्ता चुनते हैं। वहीं पे यहाँ पे मेल कैथरीन से पूछती है कि आखिरकार तुमने उस इंसान को क्यों चुना जिसके पास जीरो साइकिक पावर है, वो भी इस ट्रायल के लिए। मैं काफी ज्यादा क्यूरियस हूँ, आखिरकार तुमने एक आम आदमी को इस ट्रायल में आने ही क्यों दिया? ये तो ऐसी हुआ कि तुम उसे डेथ के लिए भेज रही हो, तुम ये करके अपनी फैमिली का नाम मिट्टी में मिला दोगी। पर ये इसे कहती कि तुम्हें कुछ गलत फहमी हुई है, ये सब मैं अपनी फैमिली के लिए नहीं कर रही हूँ, मैं तो बस उसकी विश पूरी करना चाहती थी। और हाँ ताइशुन कोई आम आदमी नहीं है, उसकी ताकत का अंदाजा हम नहीं लगा सकते और मुझे पूरा यकीन है वो इस ट्रायल को कंप्लीट कर लेगा। और जितने भी लोगों से आज तक मैं मिली हूँ वो सबसे ज्यादा रिलायबल पर्सन है। वहीं पे हमें ताइशुन और बे क्वीन को दिखाया जाता है, जहाँ बे क्वीन कहती कि जो कि हमें कैथरीन ने कहा था कि घोस्ट वैली काफी सारे एरियाज में बटी हुई है, पर अभी हमारे सामने दो तरह के रास्ते, आखिरकार हमें किसे चुने। तो यहाँ पे ताइशुन कहता है कि मुझे सोचने दो, जिसके बाद ये एक लकड़ी ले आता है और कहता है कि जिस भी डायरेक्शन में ये लकड़ी गिरेगी उस रास्ते में हम जाएंगे। तो यहाँ पे बेक्वीन इसे कहती है क्या तुम सचमुच सीरियस हो? ये कहता है कि हाँ, मेरे मेथड काफी ज्यादा भरोसेमंद होते हैं, तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। ये लकड़ी फिर राइट की तरफ गिरती है और ये लोग उसी रास्ते को चुनते हैं। कुछ देर आगे जाने के बाद बेक्वीन इसे कहती है क्या तुमने कुछ सुना? ये कहता है कि मैंने कुछ भी नहीं सुना। तो ये कहती है कि मेरा इंस्टिंक्ट मुझे कह रहा है कि यहाँ पे काफी ज्यादा खतरनाक चीजें है, मुझे लगता है कि एक ईवल एनर्जी मेरे बलून्स को दबाया जा रहा है। वहीं पे ताइशुन सोच रहा होता है वो इसलिए क्योंकि तुम अपने बलून्स को टाइटली मेरे तरफ पुश किए जा रही हो। तभी बेक्वीन ताइशुन को कहती है कि उधर देखो वहां पे कुछ है, और ये लोग देखते हैं ये एक लड़की होती है जो कि हवा में उड़ रही होती है। इसे देख के ताइशुन इसकी तरफ बढ़ने लग जाता है। तो यहाँ पे बेक्विंग उसे कहती है कि आखिरकार तुम कर क्या रहे हो, आखिरकार तुम उस तरफ क्यों जा रहे हो? ये घोस्ट वैली है, शायद से वो फीमेल घोस्ट होगी जो कि हमारा रास्ता ब्लॉक कर रही है। ताइशुन कहता है कि फीमेल घोस्ट क्या ये भी पॉसिबल है, ये क्लियरली एक नॉर्मल गर्ल है जो कि हमारे रास्ते में खड़ी हुई है। पर जब ताइशुन इसका चेहरा देखता है तो ये सचमुच फीमेल घोस्ट होती है, पर ताइशुन को इससे बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता। वो इसके मुंह पे जोरदार पंच मारता है जिससे ये फीमेल घोस्ट मारी जाती है। बेक्वीन फिर कहती है कि लगता है यहाँ के डीमन बीस्ट ये फीमेल घोस्ट है, आखिरकार हमें इतना खतरनाक रास्ता चुनने की क्या जरूरत थी। पर ताइशुन इससे कहता है कि फीमेल घोस्ट ही सबसे बेस्ट ऑप्शन है और आओ मेरी मदद करो इसके कपड़े उतारने में। ये कहती है कि कपड़े उतारने में तुम्हारा मतलब क्या है। बेक्विंग फिर सोचने लग जाती है कि अगर ध्यान से देखे तो इस फीमेल घोस्ट की जो बॉडी है वो काफी ज्यादा अमेजिंग है, अगर इसके कपड़े इसने उतारे तो इसका मतलब ये कहीं वो चीज तो नहीं करना चाहता। तभी ताइशुन उस फीमेल घोस्ट के कपड़े उतार लेता और कहता है इसके कपड़े काफी अच्छे मटेरियल से बने हुए, अगर हम लार्ज अमाउंट में इसे बेचे तो हम काफी मुनाफा कमा सकते हैं। तो बेक्वीन कहती है तो तुम्हारा मतलब इससे था? तो ये कहता है कि आखिरकार तुम्हारा मतलब क्या है, तुम क्या सोच रही थी? ये कहती है कि कुछ नहीं। जिसके बाद ये लोग और फीमेल घोस्ट को ढूंढने लग जाते हैं ताकि उनके कपड़े उतार सके। और वो रात घोस्ट वैली के फीमेल घोस्ट के लिए एक नाइटमेयर से कम नहीं था, क्योंकि जहाँ पे भी ताइसुंग जाता वो सभी के कपड़े उतार लेता। वहीं पे हमें कुछ एडवेंचर्स को दिखाया जाता है जिनके सामने एक हाथ आ जाता है और तभी इनके सामने एक ज़ॉम्बी आ जाता है जो कि काफी ज्यादा ताकतवर होता है और इसी के साथ उसके साथी भी होते हैं जो कि इनके ऊपर हमला कर देते हैं। कहानी दोबारा से ताइशून के यहाँ पे जाती है जहाँ पे इनके सामने एक और फीमेल घोस्ट आ जाती है जो कि कहती है ये काफी ज्यादा अमेजिंग है कि तुम हार्ट ऑफ घोस्ट वैली तक आ पाए, ये काफी ज्यादा अनयूजुअल है। लगता है क्राई बेबी घोस्ट काफी ज्यादा लेजी हो चुकी है। ये ग्रेड थ्री की डीमन बीस्ट होती है, इसका नाम ईवल पैंथम मेड होता है। ये फिर इन दोनों को कहती है कि तुम दोनों को तो देख के लगता है कि तुम दोनों को खाने के बाद मेरा पेट बिल्कुल भी नहीं भरने वाला। ताइशून कहता है कि मुझे नहीं पता कि मैं तुम्हारा पेट भर पाऊंगा कि नहीं, पर मुझे ये जरूर पता है कि तुम्हारे कपड़े तुम्हारे पास ज्यादा देर तक नहीं रहने वाले। ये फिर ऐसे कहती है कि तुमने अभी कहा मेरे कपड़े मेरे पास ज्यादा देर तक नहीं रहने वाले, आखिरकार तुम्हारा उससे मतलब क्या था? ताइशून कहता है जो तुमने सुना वही है, लगता है तुम बिल्कुल भी चीज को नहीं समझ पाई। ये फिर ऐसे कहती है आखिरकार तुम जैसे इंसान की हिम्मत कैसी मेरा मजाक पे मजाक उड़ाने की, लगता है तुम जीते जीते काफी ज्यादा थक चुके हो। जिसके बाद ये अपनी पावर्स का यूज करके ताइशुन के ऊपर हमला कर देती है। पर ताइशुन इसे कहता है कि तुम्हें क्या लगता है तुम मुझे इतने कम बैट्स के साथ हरा सकती हो, लगता है तुम मुझे काफी हल्के में ले रही हो। तभी बेक्वीन इसके ऊपर हमला कर देती है और उसके बैट्स को जला देती है। तो ये कहती है तो तुम एक मैजिशियन हो जो कि मेरे बर्ड्स को जलाने के काबिल हो, लगता है तुम्हारे अंदर कुछ ज्यादा ही ताकत है। बेक्वीन कहती कि मुझे लगा नहीं था इतने लंबे समय सोने के बाद मैं अपने मैजिक पे कंट्रोल कर पाऊंगी, पर लगता है मेरे मैजिक पे मेरा पूरा कंट्रोल है। ताइशुन फिर कहता है कि मैं भी नहीं बता पाया कि आखिरकार तुमने उसके ऊपर हमला कैसे किया, तुम काफी ज्यादा कूल हो। ये कहती है ये तो सिर्फ एक छोटी सी ट्रिक थी। तो ये कहता कि ठीक है मैं तुम्हारे लिए उसको छोड़ देता हूँ, तुम उसे मार सकती हो। बेक्वीन कहती कि नहीं उसे आप ही संभालो, मैं तो सिर्फ आपकी हेल्प कर रही थी ताकि उन बैट्स को मैं आपके रास्ते से दूर कर सकूं। वहीं पे वो घोस्ट सोच रही होती है कि लगता है इन दोनों का दिमाग खराब हो गया, आखिरकार इन दोनों के अंदर इतनी हिम्मत कैसे आई कि ये मुझे इग्नोर कर सके। ताइशुन फिर इसके ऊपर हमला कर देता और कहता है कि जब आप लिटिल फॉक्स ने कह दिया है तो मैं तुम्हारे ऊपर अब बिल्कुल भी रहम नहीं खाने वाला, और ये इसके बलून को छूने ही वाला होता है पर ये बच जाती है। ये समझ जाती है ये इसके बलून को टारगेट कर रहा है। तो ये कहती है कि आखिरकार तुम किस तरह के परवर्ट हो, आखिरकार तुम मेरे बलून को छूने की कोशिश क्यों कर रहे हो, मैं घोस्ट हूँ। ताइशुन कहता है कि तुम मुझे गलत मत समझो, मैं तुम्हारे बलून को नहीं टारगेट कर रहा था, दरअसल मेरा टारगेट तुम्हारे क्लॉज थे क्योंकि वो काफी ज्यादा महंगे और वो गंदे हो गए तो मैं उन्हें बेच नहीं पाऊंगा। तो इसी वजह से इससे पहले मैं तुम्हें हिट करूं, मैं तुम्हारे कपड़े उतारने में तुम्हारी मदद करना चाहता था ताकि वो गंदे ना हो जाए। ताइशुन फिर अपने मार्शल आर्ट्स का यूज करके इसके कपड़े उतार देता और उसी के साथ ही मारी भी जाती है। जिसके बाद बेक्विन कहती है ये तो डीमन कोर है जिससे तुम इस ट्रायल को पास कर सकते हो, मुझे यकीन नहीं हो रहा वो फीमेल घोस्ट की बॉडी के अंदर था। तो ताइशुन कहता है ये तो काफी अच्छा हुआ, हमने एक तीर से दो शिकार कर लिए। जिसके बाद यहाँ पे बेक्विन कहती है कि चलो अब हमें कोर भी मिल चुका है और हमने काफी सारी चीजें कलेक्ट भी कर लिया, हमें वापस चले जाना चाहिए। पर ताइशुन कहता है इतनी जल्दी क्या है, हमारे पास काफी समय है, घोस्ट वैली में अभी भी काफी सारे डीमन बीस्ट है, मैं एक को भी नहीं छोड़ने वाला।
वहीं पे हमें घोस्ट वैली के दूसरी ओर दिखाया जाता है, जहाँ पे एक और बैटल अब चालू होने वाली है। हम मेयर को देखते हैं जो कि ग्रेड थ्री के डीमन बीस्ट को मार के अब कोर को हासिल कर चुका होता है और ये कह रहा होता है कि मेरे लिए टास्क काफी ज्यादा आसान था। तभी यहाँ पे काल आ जाता है जो कि कहता है कि मुझे लगा नहीं था कि तुम ग्रेड थ्री के डीमन बीस्ट को हरा पाओगे और साथ ही साथ तुम्हें कोर भी मिल जाएगा डीमन बीस्ट का, तुम तो काफी ज्यादा लकी निकले। तो ये कहता है कि काल आखिरकार तुम मुझे फॉलो क्यों कर रहे हो, क्या तुम मुझे मार के मेरा ट्रेजर छीनना चाहती हो? काल कहता है उसकी मुझे कोई जरूरत नहीं है। और यहाँ पे मेयर देखता है कि इसके पास भी मैजिक कोर होता है। तो मेयर कहता है तो तुम मुझे यहाँ पे रॉब करने के लिए नहीं आए हो, तो इसका मतलब तुम मुझे यहाँ पे मारने के लिए आए हो, पर क्या तुम इतने ज्यादा स्किलफुल हो कि तुम मुझे मार सको? तो यहाँ पे काल कहता है कि हमें पता नहीं चलेगा जब तक हम ट्राई नहीं करेंगे। इन दोनों के बीच फिर लड़ाई होनी चालू हो जाती है, जहाँ पे मेयर कहता है कि मैं काफी ज्यादा सरप्राइज हूँ कि तुम मुझे टक्कर दे सकते हो, पर तुम मुझे अकेले नहीं हरा सकते हो क्योंकि हम दोनों ही सी रैंक के है। तो ये कहता है कि जैसा कि मैंने सोचा था तुम इतनी ज्यादा बेवकूफ भी नहीं हो, मैं अकेले नहीं आया हूँ, मेरे पास काफी सारे लोग हैं। तभी मेयर की गर्दन पे एक पॉइजनस एरो लग जाता है और वो पर्सन सामने आके कहता है कि मेयर मुझे नहीं लगा था कि तुम इतनी दूर आ पाओगे। मेयर कहता है कि तो वो तुम हो जो कि इसके साथ टीम अप करके मुझे मारना चाहती हो। वो पर्सन कहता है कि एक आम आदमी को भी सरकमस्टेंसेस के सामने झुकना पड़ता है और के फैमिली के रिप्रेजेंटेटिव काल काफी ज्यादा ताकतवर बनते जा रहे हैं दिन के दिन। मैं तो सिर्फ उसके साथ कोऑपरेट कर रहा हूँ ताकि मुझे डीमन कोर मिल सके। और हम देखते हैं ये वॉल्टन फैमिली का जॉन हान होता है जो कि डी रैंक का हंटर होता है। मेयर फिर कहता है कि तुम दोनों को पता भी है तुमने जो मेरे साथ किया है उसके लिए मेरी फैमिली तुम दोनों को कभी भी माफ नहीं करने वाली। पर काल कहता है कि आज जो कुछ भी घोस्ट वैली के अंदर हुआ उसके बारे में बाहर किसी को भी नहीं पता चलने वाला, क्योंकि मैं तुम्हें आज यही मार दूंगा। और ये ऐसे ही करता है, ये इसे मार देता है। वो लड़का फिर काल को कहता है कि यंग मास्टर मैं आपकी ऑलरेडी मदद कर चुका हूँ उसे मारने में और एग्रीमेंट के हिसाब से उसका कोर अब मेरा हुआ। काल कहता है ऐसा कुछ मैंने प्रॉमिस तो किया था, पर साथ ही साथ मैंने एक और चीज कही थी कि घोस्ट वैली के अंदर जो कुछ भी होता है उसके बारे में बाहर वालों को कुछ भी नहीं पता चलेगा। ये लड़का कहता है कि आपका इस चीज से मतलब क्या है। तभी काल इसे मार देता है और वो कहता है कि मैंने अपने एक बड़े अपोनेंट को अब मार दिया और आखिरकार ये कैसे पॉसिबल है कि मैं उस आदमी को छोड़ दूं जिसे इस बारे में सब कुछ पता है। तभी इसे एक जोरदार आवाज आती है और ये उसे सुन के काफी ज्यादा डर जाता है। ये सोचता है कि ये तो काफी पावरफुल ब्रीथ थी, आखिरकार ये किस तरह का डीमन बीस्ट है। ग्रेड थ्री के डीमन बीस्ट को मैं इससे बिल्कुल भी कंपेयर नहीं कर सकता, आखिरकार ये सब चल क्या रहा है। वहीं पे हमें कैथरीन और मेल को दिखाया जाता है, जहाँ पे कैथरीन मेल से पूछती कि सीनियर आखिर आपको क्या हुआ। ये कहते हैं कि मुझे कुछ अजीब सा फील हो रहा है। ये उस डीमन बीस्ट की आवाज नहीं थी जिस डीमन बीस्ट को चर्च ने रखा है, इसका मतलब कोई दूसरा डीमन बीस्ट जो कि बाहर का है वो टेस्ट ग्राउंड में आ चुका है। इस आवाज को तो सुन के लगता है कि ये डीमन बीस्ट ग्रेड फोर या उससे हायर लेवल का है। ग्रेड फोर के डीमन बीस्ट को हराने के लिए करीब आपको तीन बी रैंक के हंटर्स चाहिए होंगे और इस सिचुएशन में मैं कुछ नहीं कर सकती, मुझे इस ट्रायल को अभी के अभी रोकना पड़ेगा।
वहीं पे हमें ग्रेड फोर की डीमन बीस्ट गारगोइल को दिखाया जाता है और इसके सामने अब ताइशुन और बे क्वीन आ चुके होते हैं। यहाँ पे बे क्वीन कहती है कि ये डीमन बीस्ट दूसरे से मुझे काफी ज्यादा अलग लग रहा है, इससे पहले वो हमें देख ले, हमें यहाँ से चले जाना चाहिए। पर ताइशुन कहते कि नहीं, मैं यहाँ से नहीं जाना चाहता, जो मैंने कहा था वो मैं करूंगा। जैसा कि मैंने कहा था कि मैं इस घोस्ट वैली के सारे डीमंस को मार दूंगा और मैं वैसे ही करने वाला हूँ, मैं एक को भी जिंदा नहीं छोड़ूंगा। कहानी की शुरुआत होती है और हम देखते हैं उस मॉन्स्टर को जिसका नाम गार्गोइल होता है, जो कि कहता है कि इंसान हो तुम, मुझे देख के भागे नहीं, लगता है तुम जैसे बेवकूफ इस दुनिया में अब कॉमन हो चुके हैं। क्या तुम्हारी साइकिक पावर इतनी ज्यादा लो है कि तुम मुझसे डर भी नहीं पा रहे हो ठीक से। ये कहता है कि आखिरकार तुम किस नॉनसेंस के बारे में बात कर रहे हो, कौन सा ऐसा इंसान होगा जो पैसे को देख के भागता है। तो ये कहता है कि पैसे, तुम्हारा मतलब क्या है इससे। ताइशुन फिर इसके ऊपर हमला कर देता है और कहता है कि मेरा मतलब इससे था, और वो मॉन्स्टर काफी दूर जाके गिरता है। गार्गोइल फिर सोचने लग जाता है कि आखिरकार उस आदमी के साथ चल क्या रहा है, उसके अंदर से मुझे बिल्कुल भी साइकिक पावर के होने का एहसास नहीं हो रहा, फिर भी उसने इतना जोरदार पंच मारा मुझे। आखिरकार यहाँ पे चल क्या रहा है, बिना साइकिक पावर के ये इतना ज्यादा ताकतवर कैसे है। अब मैं समझ गया, उसे पता चल गया होगा कि वो टैलेंटेड नहीं है साइकिक पावर में, इसी वजह से उसने कोई और तरीका ढूंढ निकाला अपने आप को डेवलप करने में और अपने आप को उसने अपनी लिमिट तक पुश कर दिया, जिसके बाद ही वो इतना ज्यादा ताकतवर बन पाया है। वैसे तो उसकी बॉडी इतनी ज्यादा डेवलप नहीं हुई है, पर इसके अलावा मुझे और कोई सी भी एक्सप्लेनेशन नहीं दिख रही है। तब यहाँ पे ताइशुन कहता है कि मेरे मार खाने के बाद तुम बेहोश नहीं हुए, लगता है तुम्हारे अंदर काफी सहनशीलता है। तभी गार्गोइल कहता है कि तुम एक तुच्छ प्राणी हो जिसे अपनी एबिलिटीज के ऊपर काफी घमंड है, पर ऑलरेडी मैं तुम्हारे स्किल को समझ चुका हूँ, अब तुम मेरा मुकाबला नहीं कर सकते। और हम देखते हैं जो गार्गोइल है ये अपना डिफेंस मैकेनिज्म शुरू कर देता है और सोच रहा होता है कि मेरी पूरी बॉडी ग्रेनाइट की बन चुकी है, अगर इसने दोबारा से वो पंचेस मुझे मारने की कोशिश की तो उसकी जो हड्डी है वो पूरी तरह चकनाचूर हो जाएगी। यह आदमी ऑलरेडी हेल्पलेस सिचुएशन में पहुंच चुका है। पर ताइशुन फिर भी इसे एक जोरदार पंच मारता है और ये सोचने लग जाता है कि आखिरकार ये आदमी बिना सोचे समझे मेरे ऊपर हमला क्यों कर रहा है, ये उस तरह का इंसान ही है जिससे आज तक मैं मिल चुका हूँ। बेक्वीन फिर यहाँ पे ताइशुन से पूछती है तुम ठीक तो हो ना। ये कहता है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस मेरा हाथ थोड़ी देर के लिए सुन हो गया था। जिसके बाद ये कहता है क्या तुम अपने साथ बैग लाई हो ना। ये कहती कि हाँ मैं अपने साथ बैग लाई हूँ, आखिरकार मैं इसे कैसे भूल सकती हूँ, इस बैग के अंदर हमारे ट्रिप का सारा सामान है। तब ये देखती है यहाँ पे डेमोनिक एनर्जी उस मॉन्स्टर से निकलने लग जाती है। तो वो कहती है ये काफी ज्यादा ताकतवर लग रहा है, तुम्हें थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा। ये कहता है कि चिंता मत करो, बस वो बैग को देखना है उसके अंदर कुछ चीजें टूटे ना, क्योंकि मुझे बाहर जाके इसे सेल भी करना है। उतने में यहाँ पे गार्गोइल कहता है कि तुम सचमुच काफी अनकॉमन हो, मैं पहली बार तुम जैसे इंसान से मिला हूँ और तुम्हारा शुक्रिया, इस वजह से मेरा वार्म अप भी हो गया। काफी समय पहले मैं इतना ज्यादा एक्साइटेड हुआ था, पर तुमने मुझसे पंगा लेकर काफी बड़ी गलती की है, तुम्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी, तो अपने मौत को स्वीकार करो। और यहाँ पे डार्क इन्वेजन का यूज करता है, जिस वजह से आसपास की जो हवा है वो काफी ज्यादा टॉक्सिक हो जाती है। ताइशुन इस चीज को समझ आता है कि इसने यहाँ पे डार्क ब्रीथ का यूज किया है, जिस वजह से आसपास की हवा में जहर फैल चुका है।
गार्गोइल फिर इन्हें बताता है कि मेरी डार्क ब्रीथ काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है, वो धीरे धीरे तुम्हारी बॉडी में एंटर करके तुम्हारी बॉडी को नम कर देगी और धीरे धीरे करके तुम दोनों ही यहाँ पे मारे जाओगे। वहीं पे हमें घोस्ट वैली के यहाँ दिखाया जाता है, जहाँ पे ग्रेड फोर की डीमन बीस्ट के इन्वेजन की वजह से यहाँ पे सभी लोग वापस आ चुके होते हैं। तो मैं यहाँ पे कहते कि लगता है हमने सिचुएशन को कंट्रोल कर लिया है, हमने ज़्यादातर सभी लोगों को वापस बुला लिया। तभी यहाँ पे कहते नहीं कहते कि नहीं, दो लोग अभी भी मिसिंग है, जोंग ताइशुन और बेक्विन अब तक नहीं आई है। कहानी फिर गार्गोइल के यहाँ पे जाती है, जो कि इन लोगों को कह रहा होता है कि मेरी डेमोनिक एनर्जी कुछ ही देर में पूरे एरिया में फैल जाएगी और पूरा एरिया टॉक्सिक बन जाएगा, जिसके बाद तुम कहीं भी, भी नहीं जा पाओगे। ताइशुन फिर बेक्विंग से पूछता है कि तुम डरी हुई हो क्या? ये कहती कि नहीं, मैं शुरू में थोड़ी डरी हुई थी, पर अब मैं जब तुम्हारी साइड हूँ मुझे बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा। ताइशुन फिर अपनी पावर्स का यूज़ करके बेक्विन के ऊपर एक प्रोटेक्शन की लेयर डाल देता और कहता है ये मेरे गोल्डन पर्ल की प्रोटेक्शन की लेयर है, जिससे तुम्हें कुछ भी नहीं होने वाला, पॉइजनस गैस इसके अंदर एंटर नहीं कर सकती, तुम सेफ़ हो। बेक्विन इसे कहती कि जब तुम्हारे पास ये था ही तो तुमने अपने ऊपर ये यूज़ क्यों नहीं किया, आखिरकार तुम क्या प्लान कर रहे हो इसे मेरे ऊपर देखिए। ताइशुन ऐसे कहता है कि तुमने कहा था ना कि तुम मेरे पैकेज को प्रोटेक्ट करोगी, अगर वो टॉक्सिक हो गया तो मैं उसे बेच नहीं पाऊँगा अच्छे प्राइस में। तो ये यहाँ सोचने लग जाती है कि ताइशुन सचमुच तुम्हारी लाइफ से ज्यादा तुम्हें पैसों की पड़ी हुई है। वहीं पे ताइशुन सोच रहा होता है इस पॉइजन की टॉक्सिसिटी धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, मुझे सिर्फ़ एक मूव चाहिए इसे खत्म करने के लिए, जिसके बाद मैं माइंड स्पेल का यूज़ करके इस पॉइजन को खत्म कर दूँगा। तभी गार्गोल इसे कहता है कि तुम पहले से इतनी ज्यादा मुसीबत में हो और फिर भी तुम दूसरों को बचाना चाहते हो, तुम्हें क्या लगता है तुम उस पॉइजन को लेके मुझसे लड़ सकते हो? पर ताइशुन कहता है कि तुम्हें कुछ भी नहीं पता है। ये फिर यहाँ पे स्पेल कास्ट करने लग जाता है। वहीं पे गार्गोल सोच रहा होता है कि आखिरकार ये आदमी लगातार क्या बोलते जा रहा है, लगता है ये मेरी डेमोनिक एनर्जी की वजह से काफ़ी ज़्यादा पागल हो चुका है। वहीं पे बेंक्वीन सोच रही होती है कि स्पेल को मैंने पहले भी कहीं सुन रखा है, ये तो स्पेल शोंगटान है जो कि एंशिएंट टाइम का है, ये लॉ ऑफ़ 500 से बना हुआ है। जो भी स्पेल को सीख लेता है वो किसी के ऊपर भी बिजली गिरवा सकता है, साथ ही साथ वो बारिश करवा सकता है, साथ ही साथ वो सनशाइन भी ला सकता है और उसी के साथ वो किसी भी डीमन को पल भर में मार सकता है। मुझे कभी नहीं लगा था कि ताइशुन इतने बड़े स्पेल को जानता होगा। ताइशुन फिर अपने स्पेल को कास्ट कर देता है और इसके सामने एक बॉल आ जाती है जो कि एनर्जी से भरी हुई होती है। तो यहाँ पे गार्गोल कहता है कि तुम अपने मैजिक को यूज़ कर सकते हो बिना साइकिक पावर के, सचमुच तुम काफ़ी ज़्यादा सरप्राइजिंग हो। और तुम्हें क्या लगता है इतना छोटा सा एनर्जी का गोला मेरा कुछ बिगाड़ सकता है? मैं तुम्हें एक्सपीरियंस करवाऊँगा कि आखिरकार असली मैजिक का मतलब क्या होता है। जिसके बाद ये अपनी पावर्स का यूज़ करके ताइशुन के ऊपर हमला कर देता है। पर ताइशुन इसे कहता है कि तुम सचमुच काफ़ी ज़्यादा एरोगेंट हो और साथ ही साथ इमेच्योर भी। तुम्हें क्या लगता है ये किस तरह का मैजिक है? इसे इमॉर्टल डाउ शॉट कहते हैं, जिसके सामने कोई सा भी मैजिक नहीं टिक सकता। वहीं पे गार्गोल सोच रहा होता है ये इम्पॉसिबल आखिरकार ये कैसे हो सकता है? या मैं हारने वाला हूँ, मास्टर ने मुझे ऑर्डर किया था कि उन्हें कोई भी डिस्टर्ब ना करे, मेरा मिशन फेल हो गया, आखिरकार अब मैं क्या करूँगा? और ताइशुन की इस छोटे से हमले से पूरा घोस्ट वैली हिल जाता है, यहाँ तक कि इसे मेल भी महसूस करती है।
और गारगोइल पूरी तरह राख में बदल चुका होता है। तभी यहाँ पे ताइशुन कहता है कि लगता है मैंने कुछ ज्यादा ही कर दिया, मैंने उसे पूरी तरह जला दिया, पर लगता है जो उसके सर पे डायमंड था वो बिल्कुल ठीक है, इसे मैं अच्छे प्राइस में अब बेच सकता हूँ। तभी बेक्वीन ताइशुन से पूछती है कि तुम पॉइजन हो, आखिरकार तुम ठीक तो हो ना? ये कहता है कि हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, वो पॉइजन मेरे अंदर तक अब तक नहीं गया है, मेरे अंदर के टॉक्सिन को बाहर निकालने के लिए मुझे थोड़ा मेडिटेट करना पड़ेगा, जिसके बाद मैं ठीक हो जाऊंगा। पर ये कहती है इसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं तुम्हारे पॉइजन को बाहर निकाल सकती हूँ। ताइशुन कहता है कि तुम्हारा मतलब क्या है, क्या इसका और भी रास्ता है? ये कहती है कि हाँ, जिसके बाद बेक्वीन ताइशुन को किस कर लेती है और कुछ ही देर बाद इसकी बॉडी का जहर बाहर निकल जाता है। तो ताइशुन कहता है कि मैं अपनी बॉडी का जहर खुद बाहर निकाल सकता था, पर तुमने एक चूस के मेरी बॉडी का जहर बाहर निकाल दिया, अब मैं तुम्हें सेव नहीं कर सकता। बेक्वीन इसे कहती है कि तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, मैं मरने नहीं वाली, मैं तुम्हारी स्पिरिट हूँ, इसी वजह से मुझे तुम्हारा पेन और सफरिंग को शेयर करना पड़ेगा। वैसे तो पॉइजन अब मेरे बॉडी के अंदर आ चुका है, पर तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, जब तक तुम्हारी स्पिरिचुअल एनर्जी मुझे मिलते रहेगी मैं कुछ ही घंटों में रिकवर हो जाऊंगी। तो ताइशुन कहता है ऐसी बात है तो फिर ठीक है। बेक्वीन फिर से कहते है कि मुझे अभी अभी कुछ याद आया, तुम एक मॉर्टल हो, क्या तुमने शंगतैन सेक्ट के बारे में कभी सुना है? ये कहती है कि नहीं, मैंने इसके बारे में कभी नहीं सुना। ये इसे पूछ रहे तुम इसके बारे में क्यों पूछ रही हो? ये कहती कि कुछ नहीं, मैं ऐसी पूछ रही थी और मुझे याद आ गया जो ट्रायल है वो अब खत्म होने वाला है, हमें वापस चलना चाहिए। वहीं पे हमें घोस्ट वैली के एंट्रेंस के यहाँ दिखाया जाता है, जहाँ पे सभी लोग डीमन बीस्ट के आने का इंतजार कर रहे होते हैं और ये लोग काफी ज्यादा घबराए हुए होते हैं। तभी मेल को कोई एंट्रेंस से आता हुआ दिखता है तो वो कहते हैं कि सब लोग लड़ाई के लिए तैयार हो जाओ, वो मॉन्स्टर यहाँ पे आ चुका है। पर ये ताइशुन होता है जो कि कहता है कि आखिरकार ये सब यहाँ पे चल क्या रहा है, मैं तुम सबको यहाँ पे ग्रीट करने के लिए आया हूँ और इसके हाथ में वो ही मॉन्स्टर होता है। बेक्विन कहती है कि लगता है हम समय से पहले आ चुके हैं, तो तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, तुम ट्रायल को पास कर लोगे। ये देख के कि ताइशुन के हाथ में ग्रेड फोर का डीमन बीस्ट है, यहाँ ये सब देख के मेल को कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि आखिरकार इस इंसान ने इस मॉन्स्टर को कैसे हराया और वो बड़ा सा धमाका क्या था, वो क्लियरली ग्रेड फोर के डीमन बीस्ट से ज्यादा बड़ा हमला था। आखिरकार ये सब कौन कर रहा है? ये सोचती है कि कहीं ये तो नहीं कर रहा है, लगता है ये आदमी शुरू से अपने पावर्स को छुपा रहा है, ये अपने पावर्स को किसी को दिखाना नहीं चाहता। वहीं पे कैथरीन कहती है कि मुझे पता था आप वापस आ जाओगे, वो भी सेफली, आप काफी ज्यादा ताकतवर हो। पर यहाँ पे काल सोच रहा होता है कि मैं जो कि सबसे ज्यादा ताकतवर न्यूकमर है वो भी इस मॉन्स्टर से डरता है, आखिरकार वो मॉन्स्टर इसके हाथों कैसे मर सकता है। लगता है घोस्ट वैली के अंदर काफी कुछ अजीब सा हुआ, इसी वजह से ये मॉन्स्टर मारा गया, जिसके बाद ये उसे उठा के यहाँ पे लाया और अब हमारे सामने शो ऑफ कर रहा है। ताइशुन फिर यहाँ पे कहता है कि यहाँ पे कोई डीमन बीस्ट हंटर है क्या, मुझे कोई बता सकता है कि इसके बदले में मुझे कितने पैसे मिल सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे बेक्यून कहती है कि मुझे ये भी बताना कि आखिरकार इन कपड़ों के हमें कितने मिल सकते हैं, ये घोस्ट वैली के स्पिरिट्स के कपड़े हैं। मेलिन से पूछती है कि आप इन्हें बेचना चाहते हो? ये कहते हैं कि हाँ, क्या ये अलाउ नहीं है? ये कहती है कि आप किस तरह से इसे बेचना चाहती हो। और यहाँ पे मेल सोच रही होती है कि ऑलरेडी ग्रेड फोर के डीमन बीस्ट को हरा चुके हैं, फिर भी ये इसे बेचना चाहती है, आखिरकार ये लोग किस तरह के इंसान है। हमें फिर कुछ समय बाद दिखाया जाता है जहाँ पे हम देखते हैं एक गेस्ट अपीयर होती है जो कि सोच रही होती है कि आखिरकार किसने मेरे गार्ड को मार दिया यहाँ पे, लगता है मुझे घर वापस चल के जाना पड़ेगा। पर आखिरकार ये सब यहाँ पे चल क्या रहा है, फीरो सिटी के न्यूकमर्स इतने ज्यादा स्किल कब हो गए? पर जब ये आसपास के एरिया को देखती है तो इसे पता चलता है कि यहाँ पे स्पिरिचुअल एनर्जी भरी हुई है और ये किसी इमॉर्टल का काम है। कहानी फिर जाती है फीरो सिटी के यहाँ पे, जहाँ पे हम देखते हैं स्क्वायर स्वॉर्ड स्क्वायर के वहाँ पे, जहाँ पे मेल सभी को बताती है कि ट्रायल ऑफ ब्रेव अब खत्म हो चुका है, पर इसमें बीच में ट्विस्ट आया था, पर अब डेंजर खत्म हो चुका है। और टोटल में अब यहाँ पे दो लोग हैं जिनके पास डीमन कोर है जो कि इस ट्रायल को पास कर चुके हैं। पहले है ओनेसिस फैमिली के काल जिनके पास रैंक थ्री के डीमन कोर है, और दूसरे है जोंग ताइशुन जिसे स्टीव फैमिली ने रिकमेंड किया था जिनके पास रैंक थ्री की डीमन बीस्ट का कोर है और साथ ही साथ रैंक फोर का भी डीमन बीस्ट का कोर है, क्योंकि वो बीस्ट ट्रायल के बीच में घुसाया था। जोंग ताइशुन ने उसे मार गिराया, पर इस चीज से काल बिल्कुल भी खुश नहीं होता क्योंकि रैंक फोर का डीमन तो इस ट्रायल में काउंट ही नहीं किया जाता और अकॉर्डिंग टू रूल्स ये फर्स्ट है, पर रैंक फोर के डीमन को हराने की वजह से ताइशुन को फर्स्ट प्लेस दे देगी होती है। मेल फिर इन्हें कहती है कि अब तुमने ट्रायल को पास कर लिया है तो तुम दोनों क्वालिफाई हो स्वॉर्ड को वहां से निकालने के लिए। तो काल कहता है कि मैं पहले जाऊंगा क्योंकि मैं फोर फैमिलीज का हिस्सा हूँ और साथ ही साथ मैं इससे ज्यादा काबिल हूँ और कोई भी मेरे अलावा इस स्वॉर्ड को नहीं निकाल सकता बाहर। काल फिर स्वॉर्ड को बाहर निकालने का ट्राई करने लग जाता है, पर काफी कोशिश करने के बाद उसे समझ में आ जाता है ये इम्पॉसिबल है कि स्वॉर्ड को कोई भी बाहर नहीं निकाल पाएगा और अगर ये स्वॉर्ड को बाहर नहीं निकाल पाए तो कोई भी नहीं निकाल पाएगा स्वॉर्ड को। इसके बाद जोंग ताइशुन की बारी आ जाती है तो वो स्वॉर्ड की आवाज से कहती है तो आप फाइनली यहाँ पे आ गए। तो यहाँ जोंग ताइशुन कहता है कि आखिरकार कौन मुझसे बात कर रहा है। ये कहता है कि काफी साल बीत गए, मैं आपका यहीं पे इंतजार कर रहा था, क्या मैं आपको याद हूँ? आपको पता है हम दोनों ने एक साथ कितने बड़े बड़े कामों को अंजाम दिए है। पर वहीं पे ताइशुन सोच रहा होता है कि मुझे स्वॉर्ड को देख के काफी बुरी फीलिंग आ रही है क्योंकि ये काफी ज्यादा एक्साइटेड है। ये शायद इसलिए भी हो सकता है क्योंकि ये पांच हजार साल से अकेली है। इसके बारे में चिंता करने से कोई फायदा नहीं है, मैं स्वॉर्ड को आज घर ले जाऊंगा। जिसके बाद ताइशुन इस स्वॉर्ड को बाहर निकाल देता है और ये देख के आसपास के सभी लोग काफी हैरान हो जाते हैं कि ताइशुन ने इस स्वॉर्ड को बाहर निकाल दिया, इसका मतलब ये वही लेजेंडरी हीरो है। और उसी के साथ वो जो तलवार होती है वो अपने असली रूप में आ जाता है जो कि एक ड्रैगन होता है। वो कहता है मुझे काफी अच्छा फील हो रहा है उस पत्थर से इतने सालों के बाद बाहर निकलने के बाद। मेरे हिसाब से तुम्हारे आंखों से तो आंसू आओगे होंगे, आखिरकार तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो? क्या तुम इतनी ज्यादा शौक हो मेरी इस अपीयरेंस को देखने के बाद? ताइशुन कहता है वो इसलिए क्योंकि जो कुछ भी तुमने अब तक मुझे कहा है उसमें से मुझे कुछ भी याद नहीं है कि तुम कितने महान हुआ करते थे और दोबारा से मुझे ये कहने की कोशिश मत करना। तो होलुंग कहता है कि मैं समझ गया कि तुम अपनी मेमोरीज को भूल चुके हो, पर चलो ये भी अच्छा है क्योंकि वो मिरेकल ही था कि उस बैटल को तुम सर्वाइव कर पाए। तुम्हारी मेमोरी जाने के बावजूद तुमने मुझे ढूंढ निकाला, ये ये दिखाता है कि हजार साल बीत जाने के बावजूद तुम मुझे कितना ज्यादा प्यार करते हो। ये फिर इसे कहता है कि दोबारा से स्वॉर्ड में बदल जाओ इससे पहले कि मुझे गुस्सा आ जाए। तो ये ड्रैगन कहता है कि वो स्वॉर्ड वाला तुम्हें ज्यादा हैंडसम लगता है। ये कहता है ऐसी कोई बात नहीं है। वहीं पे हमें कैथरीन को दिखाया जाता है जो कि सोच रही होती है वैसे तो मुझे नहीं पता कि आखिरकार होली स्वॉर्ड अपना शेप क्यों चेंज कर रहा है, पर मुझे ये जरूर पता है कि उसने होली स्वॉर्ड को बाहर निकाल लिया है, मैं उसे सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेट करूंगी। कैथरीन फिर इसे कॉन्ग्रेचुलेट करते हुए कहती है कि ताइशुन मुझे तुम्हारे ऊपर विश्वास था कि तुम हीरो बनने के काबिल हो। ताइशुन कहता है कि कैथरीन तुमने जो मेरे लिए रिकमेंडेशन लेटर लिखा उसके लिए तुम्हारा शुक्रिया। तभी बेक्वीन इसकी मुंह पे चढ़ जाती है और कहती है कि तुम सचमुच काफी ज्यादा महान हो क्योंकि तुम एक टॉप नॉच आर्टिफैक्ट को भी मैनिपुलेट कर सकते हो, तुम एक ऑर्डिनरी पर्सन तो नहीं हो ताइशुन।
तुम्हें फॉलो करना गलत चॉइस नहीं थी, तुम काफी ज्यादा अमेजिंग हो। ताइशुन कहता है कि मुझे सांस नहीं आ रही, क्या तुम मुझे मारना चाहती हो क्या? वही कैथरीन काफी बड़े सदमे में होती है। वो सोच रही होती है कि आखिरकार ये सब कब हुआ, अगर मैं थोड़ी और ज्यादा उससे ठीक से बात कर पाती तो शायद आज मैं उसे गले लगा रही होती। उतने में यहाँ पे मेल आ जाती है जो कि कहती है कि इतने सालों से मैं सेरेमनी में होस्ट बनी हुई हूँ, पर आज तक मैंने किसी को भी इसका ओनर बनते हुए नहीं देखा। जोंग टैंग, क्या मैं उस ग्रेट स्वॉर्ड को थोड़ा ठीक से देख सकती हूँ? ये कहता है कि हाँ तुम इसे देख सकती हो, पर हाँ ये थोड़ा हैवी है तो थोड़ा सावधानी से इसे लेना। ये कहती कि चिंता मत करो, मैं तो उसे सब देखना चाहती हूँ। पर मेल उस स्वॉर्ड को उठा ही नहीं पाती। तो ताइशुन कहते कि चिंता मत करो, इसमें तुम्हारी गलती नहीं है। तो मेल कहती कि मैं समझ गई, इस स्वॉर्ड को सिवाय उसके ओनर के और कोई नहीं उठा सकता। वही बेकविंग सोच रही होती है कि योलोंग जैसे स्वॉर्ड हाई क्लास का ट्रेजर है जिसे आम आदमी कभी नहीं उठा सकता, सिर्फ cultivators ही इसे यूज कर सकते हैं क्योंकि उनके अंदर स्पिरिचुअल एनर्जी होती है और तुम cultivator नहीं हो, इसी वजह से तुम इसे होल्ड नहीं कर सकती। इस दुनिया में और भी काफी सारे ट्रेजर है जो कि ग्रेट वॉर के बाद गायब हो चुकी है और उन सबको सिर्फ एक ही पर्सन यूज कर सकता है इस दुनिया में, जिसका नाम है जोंग ताइशुन। तभी यहाँ पे स्टीव फैमिली के हेड आ जाते हैं जिनका नाम सिस होता है और ये साथ ही साथ कैथरीन के फादर भी होते हैं। ये ताइशुन को कहते हैं कि मैंने आपके लिए पार्टी रखी है, क्या आप जैसा हीरो से अटेंड करना चाहेगा? पर ताइशुन कहता है कि आखिरकार तुम कौन हो और आखिरकार मैं तुम्हारे साथ क्यों खाऊं? तो यहाँ पे मेले से बताती है दरअसल ये स्टीव फैमिली के हेड है और साथ ही साथ ये कैथरीन के फादर भी है। तुमने यहाँ पे ग्रेट स्वॉर्ड को निकाला तो उनकी फैमिली के लिए ये काफी बड़ी ओनर की बात है, इसी वजह से वो पर्सनली तुम्हें इन्वाइट करने के लिए आए ताकि वो तुम्हें ग्रेटिट्यूड दे सके। तुम्हें उनसे रूडली बात नहीं करनी चाहिए। पर वहीं पे ताइसुन सोच रहा होता है कि इसमें तो काफी पोटेंशियल दिख रहा है मुझे, अगर इस डिनर में मैं गया तो मुझे काफी सारे पैसे मिल सकते हैं। तभी ये देखता है कि कैथरीन काफी उदास लग रही होती है, तो ये इसके पास चले जाता है और कहता है कि आखिरकार तुम कर क्या रही हो, तुम्हारे डैड ने मुझे आज डिनर के लिए बुलाया है। कैथरीन कहती है कि तुमने अभी अभी क्या कहा, तुम हमारे घर पे डिनर करने के लिए आ रहे हो? ये कहता है कि हाँ तुम आज काफी अजीब हरकतें कर रही हो। ये कहती है ऐसी कोई बात नहीं है। ये फिर स्टीव मैनर के यहाँ पे आ जाते हैं जहाँ पे ताइशुन कहता है कि भाई तुम्हारे पास काफी सारे पैसे लग रहे हैं, मैंने स्वॉर्ड को बाहर निकाला तो मुझे तुम कुछ ग्रेटिट्यूड के तौर पर दोगे ना? तो ये कहता है अगर तुम्हारे पास इतनी ज्यादा स्पिरिट स्टोन नहीं है तो ठीक है, मैं अपने बटलर से कह के तुम्हें कितने स्टोन चाहिए वो दिलवा दूंगा तुम्हें। तो ताइशुन कहता है कि तुम काफी ज्यादा स्मार्ट हो। ये कहता है कि तुम ये सिटी के हीरो, इसी वजह से मेरा फर्ज बनता है कि मैं तुम्हें हर हालत में सपोर्ट करूं। ये लोग फिर खाने के यहाँ पे आ जाते हैं जहाँ पे ताइशुन कहता है कि तुम लोग खा सकते हो, तुम्हें मेरे बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे कैथरीन के फादर कहते हैं कि आपको हमारी डिशेस सूट नहीं कर रही। ये कहता है ऐसी कोई बात नहीं, जब तक मेरे पास पैसे है तब तक मुझे भूख नहीं लगती, तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। तभी यहाँ पे होलुंग बाहर आ जाता है तो यहाँ पे ताइशुन उसे कहता है कि आखिरकार तुम बाहर क्यों आए? ये कहता है कि मुझे स्वादिष्ट खाने की स्मेल आ रही थी, इसी वजह से मैं बाहर आ गया। तभी कैथरीन ताइशुन से पूछती है कि अब तक आपने डीमन कोर को बेचा नहीं है ना, जो आपको घोस्ट वैली में मिला था। ये कहता है कि हाँ मुझे इसे बेचने की ज्यादा जल्दी नहीं है, पर आखिरकार डीमन कोर किस चीज में यूज होते हैं? कैथरीन इसे बताती है इसकी मार्केट में काफी ज्यादा डिमांड है, अगर आप कोर को किसी भी आर्मर के साथ लगा दोगे तो वो काफी ज्यादा ताकतवर बन जाता है। मॉन्स्टर हंटिंग एसोसिएशन लगातार डीमन कोर्स को परचेस करता रहता है। जो आपके हाथ में कोर है वो ग्रेड फोर का है जो कि काफी महंगा है। आप इसके बदले में फिरो सिटी में एक डिसेंट सा घर खरीद सकते हैं। तो ताइसुन सोचता है कि ये तो काफी ज्यादा अमेजिंग है, एक छोटे स्टोन को बेच के मैं काफी ज्यादा रिच बन सकता हूँ। पर उतने में होलुंग उस कोर को खा लेता और कहता है ये डीमन कोर थोड़ा हार्ड तो है खाने में, पर ये थोड़ा ठीक ठाक ही है, क्या तुम्हारे पास और मिल सकते हैं? पर ताइशुन इसे कहता है कि बेवकूफ ड्रैगन, तुमने अभी अभी मेरा घर खा लिया, तुम्हें पता भी है तुमने कितनी बड़ी गलती की है। कहानी की शुरुआत होती है और हम देखते हैं होलुंग को, जो कि कहता है कि आखिरकार तुम लोग मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो, मैंने तो सिर्फ दो डीमन कोर खाया, क्या इसमें कोई प्रॉब्लम है क्या? तो यहाँ पे ताइशुन ने इसे कहता है कि बदतमीज ड्रैगन, तुम्हें पता भी है इतनी ज्यादा मेहनत लगी थी मुझे उन डीमन कोर को इकट्ठा करने में, तुमने डीमन कोर नहीं, तुमने मेरा घर खाया, अब उसे जल्दी से वापस दो। तो यहाँ पे होलुंग कहता है कि रुक जाओ, क्या तुम मुझे मारना चाहते हो क्या? तभी यहाँ पे कैथरीन के डैड कहते हैं कि हीरो रुक जाइए, अगर आपने इस स्केट स्वॉर्ड को मार दिया तो मैं फीरो सिटी के लोगों को एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाऊंगा। उसने आपके डीमन कोर को खा लिया है तो उसके बदले में आपको मैं मेंशन गिफ्ट कर दूंगा, आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। तो ये कहता है ऐसी बात है तो फिर ठीक है। वही होलुंग को कुछ अजीब सा महसूस होने लग जाता है। वो बताता है कि मेरे अंदर से मुझे काफी ज्यादा एनर्जी फील हो रही है और हम देखते हैं होलुंग की जो हाइट है वो थोड़ी बढ़ जाती है और वो कहता है कि लगता है उन मॉन्स्टर के कोर्स को खाने की वजह से मैं ताकतवर बन चुका हूँ। तो यहाँ पे ताइशुन कहता है कि कहीं तुम बहाना तो नहीं मार रहे हो। तभी बेक्विन कहती है ये पॉसिबल है क्योंकि आखिरकार वो ड्रैगन एक वेपन ही है। तो यहाँ पे कैथरीन कहती है कि हाँ उसने कोर को खा लिया, इसी वजह से उसके ऊपर इंचेंटमेंट का इफेक्ट हो रहा है। उतने में यहाँ पे स्टीव फैमिली का बटलर आ जाता है जो कि कहता है कि तीन ग्रेटेस्ट फैमिली और होली चर्च ने यहाँ पे हमारे हीरो के लिए गिफ्ट भेजे है, आप चाहे तो मैं उन्हें आपके लिए अंदर ले आ सकता हूँ ताकि हीरो ने देख ले। तो ताइशुन कहता है गिफ्ट वो भी मेरे लिए, प्लीज उसे अंदर ले आओ। ये फिर ताइशुन को बताता है कि वाल्डन फैमिली ने आपको तीस हजार स्पिरिट स्टोन दिए और साथ ही साथ एक मेंशन भी जो कि फीरो सिटी के अंदर है। उतने में यहाँ पे बेक्यून कहते कि जैसे कि मैंने सोचा था कि चारों फैमिली काफी ज्यादा अमीर है, तो ताइशुन कहता है कि मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं तो बस इन सारे स्पिरिट स्टोन को यूज करना चाहता हूँ। ये फिर कहता है कि तुम्हारे मास्टर ने मुझे एक मेंशन देने का वादा किया है तो मुझे इसकी कोई जरूरत नहीं है, तुम इसे सेल करके मुझे बाकी के स्पिरिट स्टोन दे सकती हो। ये बटलर फिर से बताता है कि डो फैमिली ने आपको एक होली आर्मर गिफ्ट किया है जो कि काफी ज्यादा मजबूत है। तो ये कहता है ये काफी ज्यादा भारी है, ये मुझे पसंद नहीं है, तुम इसे बेच के मुझे पैसे दे सकते हो। बटलर फिर इसे बताता है कि ओनेसिस फैमिली ने आपके यहाँ पे मेड्स भेजी है जो कि काफी ज्यादा हॉट है, जिनके साथ आप गुलू गुलू कर सकते हो। ये कहता है कि तुम्हारा मतलब क्या है इससे। तभी यहाँ पे वो मेड्स आ जाती है जो कि कहती है कि मास्टर आपसे मिलकर काफी ज्यादा अच्छा लगा हमें, आपको हम यहाँ पे सर्व करने के लिए आए हैं। ये देख के कैथरीन सोच रही होती है कि आखिरकार ओनेसिस फैमिली ऐसी बेशरम हरकत कैसे कर सकती है। उतने में ताइशुन कहता है कि तुम तीनों काफी ज्यादा सुंदर हो, तुम वही करोगे ना जो मैं कहूंगा। ये कहते हैं कि हाँ आप जो कहोगे हम वही करेंगे। ये फिर कहता है कि तुमने सुना ना, इन सबको भेज दो और मेरे लिए पैसे लेके आओ, ये सब मुझे सडियोस करने की कोशिश कर रही थी, इन्हें क्या लगा मैं इनके पीछे पागल हो जाऊंगा। इसकी ये बात सुन के वो मेट्स कहती है इसने हमें रिजेक्ट कर दिया, आखिरकार ये कैसे हो सकता है, इतने सालों में हमें किसी ने भी रिजेक्ट नहीं किया, आखिरकार ये सब यहाँ पे चल क्या रहा है। ये फिर बताता है आखिर में आती है होली चर्च की मिड रैंक प्रीस्ट मेल, जो कि आपके लिए लेके आई है मेडल ऑफ नाइटहुड। मेल फिर यहाँ पे कहती है कि जोंग ताइशुन आप पहले आदमी हो जिसने स्केट स्वॉर्ड को वहां से बाहर निकाला एक हजार साल के बाद। तो होली क्रॉस चर्च ने ये डिसाइड किया है कि वो आपको मेडल ऑफ नाइट से सम्मानित करेगी। पर ताइशुन इसे पूछता है क्या ये मेडल महंगा है, क्या इसके बदले में मुझे पैसे मिल सकते हैं? पर यहाँ पे मेले से बताती है ये मेडल ऑफ नाइटहुड है, ये एक सिंबल है पावर ऑफ पोजीशन का, इसे पहनने से लोग आपकी इज्जत करेंगे, आप इसे पैसे से मेजर नहीं कर सकते।
इसकी मदद से आप चर्च के किसी भी मेंबर को जो कि डी रैंक के अंदर है उन्हें कमांड कर सकती हो। तो ताइशुन कहते कि ठीक है, मैं इसे अपने पास अभी के लिए रख लूंगा। जिसके बाद यहाँ पे मेल कहती है कि मुझे ये प्रेजेंट देने के अलावा एक और चीज आपसे पूछनी थी। तो ताइशुन कहते है कि जल्दी जल्दी पूछो। तो मेल कहती है कि मुझे पता है ये सुनने में आपको थोड़ा अजीब सा लग सकता है, पर क्या मैं आपको छू सकती हूँ? इसकी ये बात सुन के कैथरीन से पूछती है कि आखिरकार तुम्हारा मतलब क्या है। तब यहाँ पे बेक्वीन कहती है कि लगता है ये काफी ज्यादा डेयरिंग हो चुकी है। तो ताइशुन कहता है क्या तुम मेरे पूरे शरीर को महसूस करना चाहती हो? ये कहती कि ऐसी बात नहीं है, आपको कुछ गलत फहमी हुई है। दरअसल जिस तरह की मैजिक की मैं प्रैक्टिस कर रही हूँ वो किसी भी तरह की मैजिक को सेंस करने के काबिल है। मैं अगर आपके अंदर थोड़ा सा भी मेंटल स्ट्रेंथ है उसे भी महसूस कर सकती हूँ, पर ये काफी ज्यादा अबनॉर्मल है। आपने स्केट स्वॉर्ड को बाहर निकाल लिया फिर भी आपके अंदर से मुझे जरा सा भी मेंटल स्ट्रेंथ होने का एहसास नहीं हुआ। तो इसी वजह से आप अगर बुरा ना माने तो मैं आपकी इस अबनॉर्मल पावर्स को टेस्ट करना चाहती हूँ। ये फिर टाइसुन की टेस्टिंग शुरू कर देती है। वहीं पे बेक्यून कहती कि वो सचमुच उसके पावर को मेजर कर रही है। तो यहाँ कैथरीन कहती कि मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं आखिरकार वो क्या कर रही है। ताइशुन फिर मेल को कहता है कि तुम्हारा काम खत्म हो गया, अगर तुम मुझे और ज्यादा टच करोगी तो तुम्हें फीस देनी पड़ेगी। तो ये कहती कि दो मिनट रुक जाइए, बस मेरा टेस्ट खत्म ही हो गया। पर काफी देर बीत जाने के बावजूद यहाँ पे मेल को बिल्कुल भी मेंटल स्ट्रेंथ महसूस नहीं हो रही होती, तो वो और ज्यादा अंदर जाने का फैसला करती है, जिस वजह से वो अपने बलून्स को यहाँ पे ताइशुन के छाती से लगा देती है, जिसके बाद उसे कुछ महसूस होता है और वो नीचे गिर जाती है। तो लोग पूछते हैं कि आखिरकार आपको क्या हुआ। मेल बताते कि मैंने एक अननोन पावर को महसूस किया जो कि काफी ज्यादा ताकतवर था और वो स्केट स्वॉर्ड से काफी ज्यादा सिमिलर था और उसकी जो ताकत है वो मेंटल स्ट्रेंथ से काफी ज्यादा ताकतवर थी। तभी ताइशुन ने बताता है अगर तुम्हारी टेस्टिंग खत्म हो गई हो तो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि बाहर मुझे डेमोनिक एनर्जी होने का एहसास हो रहा है। और हम देखते हैं फिर उस सिटी में यहाँ पूरी तरह तबाही मचा चुका होता है एक ड्रैगन जो कि हर जगह पे आग लगा चुका होता है। तभी हम एक लड़की को देखते हैं जो कि कह रही होती है कि आखिरकार ये सब यहाँ पे कैसे हो गया, ये मॉन्स्टर यहाँ पे क्या कर रहा है। इस मॉन्स्टर्स के बारे में तो सिर्फ अब तक मैंने लेजेंड्स में ही सुना था, आखिरकार ये असलियत में यहाँ पे क्या कर रहा है। और ये होता है प्रीमोर्डियल इविल ड्रैगन जो कि इसके ऊपर हमला कर देता है। इसे लगता है कि फेरो सिटी के साथ वो भी मारी जाएगी, पर तभी यहाँ पे ताइशुन आ जाता है जो कि कहता है कि घबराने की कोई जरूरत नहीं है और ये अपने एक ब्रीज से इस ड्रैगन के हमले को रोक देता है। तो मेल कहती है उसने सिर्फ अपने ब्रीज से ही उसके हमले को रोक दिया, आखिरकार तुम सरप्राइज क्यों नहीं हो। तो यहाँ पे कैथरीन से बताते कि हम जोंग ताइशुन के बारे में बात कर रहे हैं, ये सब चीजें अब हमारे लिए नॉर्मल हो चुकी है और तुम भी इसकी आदत डाल लो, पर आखिरकार उस ड्रैगन की तकलीफ क्या है। मेल से बताती है ये उस समय का ड्रैगन है जिस समय से स्केट स्वॉर्ड आया और ये काफी बार हमारी सिटी के ऊपर हमला कर चुका है, क्योंकि यहाँ पे स्केट स्वॉर्ड की एनर्जी से ये अट्रैक्ट होता है। ये एविल ड्रैगन जब भी हमारे यहाँ पे हमला करने के लिए आता हम कुछ नहीं कर पाते, क्योंकि यहाँ पे जो मेंटल स्ट्रेंथ वाले यूजर्स है वो इसके सामने फीके पड़ जाते, उनकी ताकत इसके सामने बिल्कुल भी काम नहीं आती। सब लोगों ने सिर्फ यही सोचा था कि लेजेंडरी हीरो आएगा और स्केट स्वॉर्ड को बाहर निकाल के इसे हरा देगा, पर हीरो कभी भी नहीं आया। पर समय के साथ साथ ये ड्रैगन कमजोर होता गया और किसी रीजन की वजह से इसने फीरो सिटी के ऊपर हमला करना भी बंद कर दिया। मुझे कभी नहीं लगा था कि ये कहानी सच्ची होगी। वहीं पे बेक्विन सोच रही होती है एक मॉन्स्टर जो कि यहाँ पे जोंग ताइशुन के ट्रेजर से अट्रैक्ट हो रहा है, ये काफी ज्यादा अजीब है। कहीं उस इविल ड्रैगन का योलोंग के साथ कोई रिलेशनशिप तो नहीं है।
उतने में मेल यहाँ पे कहती है अब हमें घबराने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे जोंग ताइशुन आ चुका है, वो सब कुछ संभाल लेगा क्योंकि उसने इसके एट स्वॉर्ड को बाहर निकाला है तो इस ईवल ड्रैगन को भी वो मार देगा। वहीं पे हम ताइशुन को देखते हैं जो कि कहता है कि याद रखना है इसके बाद तुम्हें मुझे पैसे देने पड़ेंगे तुम्हें प्रोटेक्ट करने के लिए। तो ये कहती है क्या आप अब दूसरों को बचाने के लिए पैसे भी लेते हो, तो ठीक है मेरे पास स्पिरिट स्टोन तो नहीं है, मैं अपनी बॉडी को आपको दे के अपनी पेमेंट कर सकती हूँ। तभी ये इसे बताती है वो ड्रैगन आपकी तरफ ही बढ़ रहा है, वो भी काफी तेजी से। ये कहता है कि घबराने की कोई जरूरत नहीं, वो एक जंगली जानवर के अलावा कुछ नहीं है मेरे लिए। और तभी ताइशुन अपनी पावर्स का यूज करके इस ड्रैगन को एकदम नीचे गिरा देता है और ये ड्रैगन इसके सामने कुछ भी नहीं कर पाता। और इतने बड़े हमले को देख के यहाँ पे मेल कहती है ये तो काफी ज्यादा अमेजिंग है, इसने पूरे फीरो सिटी को हिला के रख दिया है। वहीं पे ताइशुन कह रहा होता है इस बीस्ट के अपने इमोशन पे कंट्रोल नहीं है, इसी वजह से ये मुझसे जल्दी हार गया। इसे देख के तो लग रहा है ये काफी ज्यादा दर्द में है। वैसे तो ये एंशिएंट टाइम का मॉन्स्टर है पर आखिरकार इसके अंदर से मुझे स्पिरिचुअल एनर्जी क्यों सेंस हो रही है। तभी होलुंग इसे बताता है वो इसलिए क्योंकि इसके अंदर एक ट्रेजर छुपा हुआ है। इसने ग्रेट वॉर के समय पे एक ट्रेजर को निकल लिया था और उसके बाद उस ट्रेजर ने इसे काफी ज्यादा टॉर्चर किया और उसी समय इसे मेरी स्पिरिचुअल एनर्जी महसूस हुई, जिसके बाद ये मेरी यहाँ पे आके विनती करने लगा कि इस ट्रेजर को मेरे पेट से बाहर निकाल दो, पर पत्थर के अंदर होने की वजह से मैं इसकी मदद नहीं कर पाया। मुझे लगा था कि एक हजार साल पहले ही मर चुका होगा, पर मुझे कभी नहीं लगा था कि अब तक जिंदा होगा। तो ताइशुन कहता कि ट्रेजर ये तो काफी अच्छी बात है, किसने सही कहा है कि अच्छी चीज को आप आने से कभी भी नहीं रोक सकते। जिसके बाद ये ड्रैगन को उठने के लिए कहता है और कहता है कि तुम्हें क्या लगा अगर तुम मरने की एक्टिंग करोगे तो मैं तुम पर रैम खाऊंगा। ताइशुन फिर इसके ऊपर हमला कर देता है और कहता है कि मुझे अपने पावर्स को कंट्रोल करना पड़ेगा वरना मैं पूरी सिटी को डिस्ट्रॉय कर दूंगा। मैं अपने टेन परसेंट पावर को यूज करूंगा तो वो काफी रहेगा। और इसके बाद ताइशुन इस ड्रैगन के ऊपर दोबारा से हमला कर देता है, जिसके बाद वो उस ट्रेजर को उगल देता है। तो यहाँ पे बेक्विन कहती है ये काम आ गया, उसने उस ट्रेजर को बाहर निकाल दिया अपने पेट से। और इस ट्रेजर का नाम होता है मिलेनियम मिरर। हमें फिर इसके अंदर दिखा जाता है जहाँ पे पॉकेट डायमेंशन में यहाँ पे ताइशुन होता है और वो कहता है इस मिरर के अंदर एक डायमेंशन है, इसका मतलब मैं यहाँ पे जितने भी स्पिरिट स्टोन है वो अपने रख सकता हूँ। तो यहाँ पे होलुंग कहता है कि हाँ आप यहाँ पे काफी सारी चीजें कर सकते हो, यहाँ पे रह के आप कल्टीवेट कर सकते हो, यहाँ पे चीजें रख सकते हो, साथ ही साथ ये दुनिया आपके अंडर कंट्रोल में है। उतने में वो इविल ड्रैगन कहता है कि तुम शोंग टैंग सेक्ट के मास्टर जोंग टैंगशुंग हो ना, मुझे तुम अच्छे से याद हो। ताइशुन इसे पूछता है कि लगता है तुम ठीक हो चुके हो, क्या तुम मेरे बारे में कुछ जानते हो क्या? ये कहता है कि हाँ मुझे तुम्हारे बारे में काफी कुछ पता है, तुम वो cultivator हो जिसने आखिर तक ग्रेट वॉर लड़ी थी, आखिरकार मैं तुम्हें कैसे भूल सकता हूँ। पर तुम्हें देख के तो लगता है कि तुम जोंग ताइशुन तो हो पर पूरी तरह जोंग ताइशुन की तरह तुम नहीं हो। तो ताइशुन कहता है कि आखिरकार तुम ये क्या बात कर रहे हो, क्या तुम मुझे एक्सप्लेन कर सकते हो? तो ये इविल ड्रैगन कहता है कि तुम्हारा चेहरा तो सेम है पर तुम्हारा ऑरा बिल्कुल चेंज हो चुका है, ऐसा लग रहा है तुम तुम हो ही नहीं, यहाँ तक कि तुम्हारी ताकत भी काफी ज्यादा कमजोर हो चुकी है। आखिरकार तुम्हारे साथ हुआ क्या है और आखिरकार demon god कहाँ पे है? तुम आखिरकार अब तक जिंदा कैसे हो demon god से लड़ने के बाद, और आखिरकार तुमने demon god के साथ किया क्या है? ताइशुन कहता है कि किसे पता, क्या पता वो काफी समय पहले मर चुका हो। ये कहता है कि आखिरकार ये कहने की तुम्हारी हिम्मत कैसी, तुम्हें पता भी है demon god कौन है? काफी सारे cultivators ने एक साथ मिलकर demon god के ऊपर हमला किया था पर वो नाकामयाब रहे और तुम भी उन्हीं में से एक हो।
ये फिर ताइशुन के ऊपर हमला कर देता है, पर ताइशुन कहता है कि तुमने अपनी मौत को खुद दावत दी है, जिसके बाद ये योलोंग के इसके ऊपर हमला करने के लिए कह देता है, जिसके बाद ये योलोंग इसकी पावर्स को सोख लेता है और ये मारा जाता है। और ताइशुन के पास इसका कोर आ जाता है, जिसके बाद ये योलोंग को कहता है क्या तुम्हें ईवल ड्रैगन का कोर चाहिए? ये कहता है कि हाँ, ये मुझे काफी स्वादिष्ट लग रहा है। तो ताइशुन कहता है कि उस बीस्ट ने मुझे कहा कि मैं जोंग ताइशुन हूँ और साथ ही साथ मैं उसी समय पे जोंग ताइशुन नहीं हुआ, आखिरकार उसका मतलब क्या था? तुम्हें पास्ट के बारे में काफी कुछ पता है तो चुपचाप मुझे सब कुछ चीज बता दो। ये कहता है कि ठीक है, तुमने जब मुझे पहली बार कहा कि तुम अपनी याददाश्त को भूल चुके हो तो मैंने पहले ही गस कर लिया था, पर मैंने तुम्हें इसलिए नहीं पता है क्योंकि उस टाइम सही समय नहीं था। दरअसल बस तुम एक फ्रेगमेंट हो जोंग तियान सेक्ट मास्टर जोंग ताइशुन के, और कुछ रीजंस की वजह से तुम्हारे अंदर खुद सेंस आ गई सब कुछ सोचने की, इसी वजह से तुम उसे बिल्कुल अलग हो। तो ताइशुन कहता है इसका मतलब मैं उसकी सोल की एक फ्रेगमेंट हूँ, इसी वजह से उसकी मेमोरी मुझे बार बार देखती रहती है। जब मुझे पहली बार होश आया तो मैं शोंग योन ट्री के अंदर था, पर एक लाइटनिंग गिरने की वजह से मुझे आजादी मिल गई। तो योलोंग कहता है कि मैं सब कुछ समझ गया, शोंग योन ट्री एक एंशिएंट पिरामिडल ट्री है जो कि स्पिरिचुअल एनर्जी को अपने अंदर कैद करके रखती है, इसी वजह से तुम खुद का सेंस गेन कर पाए। ताइशुन इसे पूछता है कि आखिरकार सोल फ्रेगमेंट चीज है क्या और आखिरकार उस समय क्या हुआ था। तो होलुंग इसे बताता है करीब पांच हजार साल पहले डीमन रेल में demon god का जन्म हुआ था और उसके अंदर काफी ज्यादा ताकत थी। उसकी ताकत का अंदाजा एक आम आदमी बिल्कुल भी नहीं लगा सकता था। वो काफी ज्यादा ताकतवर था और अपने ऊपर काफी ज्यादा घमंड था उसे। पर एक दिन एक प्रीस्ट ने उसे एक भविष्यवाणी सुनाई कि उसका अंत एक cultivator के हाथों होगा और भविष्यवाणी को तोड़ने के लिए उसने काफी सारे वेपन्स बनाने शुरू कर दिए ताकि वो cultivators को खत्म कर सके। और कुछ ही सालों के बाद उसने अपनी एक आर्मी खड़ी कर ली और cultivators के ऊपर हमला कर दिया। इससे cultivators को काफी ज्यादा नुकसान हुआ, पर इसके बावजूद ताइशुन आखिर तक सबसे लड़ता रहा था कि वो demon god को हरा सके। उसने अपना सब कुछ यूज कर लिया ताकि वो demon god को एक जगह सील कर सके, पर कुछ रास्ता ना होने की वजह से ताइशुन ने खुद को सेल्फ डिस्ट्रक्ट कर लिया, जिस वजह से demon god के साथ वो भी मारा गया। पर एक टेक्निक यूज करने की वजह से ताइशुन की जान बच गई, पर उस वजह से उसकी बॉडी के नौ टुकड़े हो गए और उसके फ्रेगमेंट अलग अलग जगहों में बट गए। मुझे तुम्हारी ताकत का इससे पहले अंदाजा नहीं था, पर अब मेरा अप्रूवल तुम्हारे साथ है। अब जब तुमने जोंग ताइशुन का नाम नहीं लिया है तो तुम्हें उसकी हिस्ट्री भी कैरी ऑन करनी पड़ेगी और उसी के साथ तुम्हें cultivators की ग्लोरी वापस लानी पड़ेगी, जिसके लिए तुम्हें सबसे पहले जो खोए हुए फ्रेगमेंट्स हैं उन्हें ढूंढना पड़ेगा। पर ताइशुन कहता है कि सबसे पहले तो तुमने मुझे जोंग ताइशुन मानने से इनकार कर दिया, अब तुमने मुझे इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी, इसे एक्सेप्ट करना काफी ज्यादा मुश्किल है। इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को किसी और को दे दो, मैं इस चीज में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ। इसकी ये बात सुन के होलुंग सोचने लग जाता है कि इसने तो मना कर दिया, आखिरकार ये फ्रेगमेंट को क्यों ढूंढना नहीं चाहता। अगर इसने मना कर दिया तो cultivators की सारी होप चली जाएगी, मुझे किसी तरह से मनाना पड़ेगा और मेरे पास एक रास्ता है। तो होलुंग इससे कहता है कि उन फ्रेगमेंट्स को ढूंढने की वजह से तुम्हें काफी सारी ताकत मिल सकती है और साथ ही साथ तुम पूरी कंट्री को डोमिनेट कर सकते हो, तुम इस दुनिया को जीत सकते हो और उससे तुम्हें काफी सारे पैसे मिल सकते हैं। तो ताइशुन कहता है ऐसी बात है तो फिर ठीक है, हम फीरो सिटी को छोड़ के फ्रेगमेंट की तलाश में अभी के अभी निकलने वाले हैं। वहीं पे हमें उस फीमेल डीमन को दिखाया जाता है जो कि कहती है कि मास्टर जैसे कि आपने कहा था, मैं आपके लिए डेमोनिक आइटम ले आई हूँ जिसका नाम है क्यूब ऑफ कंट्रोलर। तो दूसरी डीमन कहती है ये तो सचमुच डेमोनिक आइटम है, इसके अंदर अभी भी डेमोनिक एनर्जी है, ये तो काफी ज्यादा अमेजिंग है। पर उतने में वो इन्हें कहती कि दरअसल एक और इंपॉर्टेंट चीज मुझे आपको बतानी थी, एक cultivator के फिरो सिटी में होने का मुझे एहसास हुआ है। तो यहाँ पे हम देखते demon god को जो कि कहता कि cultivator क्या वो अभी भी जिंदा है, उसका सर मुझे यहाँ पे लाके दो। वहीं पे हमें मेल को दिखाया जाता है जो कि सोच रही होती है कि जब से ताइशुंग इस सिटी में आया है वो काफी अलग अलग सरप्राइजेस हमें दिए जा रहा है। उसने एंशिएंट ड्रैगन को मारने के साथ साथ हमें एक पावरफुल मैजिक टेक्निक भी दिखाई, वो काफी ज्यादा अनबिलीवेबल था। जब से मैं जोंग ताइशुन से मिली हूँ उसके बारे में मैं सोचती जा रही हूँ, आखिरकार ये सब मेरे साथ चल क्या रहा है। एक नन होने के खातिर मुझे अपने डिजायर्स पे काबू करना पड़ेगा। वहीं पे हमें कैथरीन के बेडरूम के यहाँ दिखाया जाता है जहाँ पे बेक्वीन चुपके से इसकी बातें सुन रही होती है। यहाँ पे ये कह रही होती है कि ताइशुन कल जाने वाला है और मुझे नहीं पता कि हम इसके बाद अब कब मिल पाएंगे। मैं काफी एम्बेरस फील कर रही हूँ क्योंकि मैंने अब तक उसे कन्फेस तक नहीं किया, पर क्या पता वो मुझे रिजेक्ट कर दे। वही भी बेक्वीन सोच रही होती है कि कैथरीन काफी ज्यादा सुंदर है और साथ ही साथ उसकी बॉडी भी कमाल की है, पर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज ये है कि वो काफी ज्यादा रिच है और जोंग ताइशुन जरूर से उसे पसंद करेगा। मैं थोड़ी सी जेलस तो हूँ पर मैं इसमें इसकी मदद कर सकती हूँ। बेक्वीन फिर यहाँ पे अपनी पावर्स का यूज करके कैथरीन को थोड़ा लस्टफुल बना देती है। तभी यहाँ पे ताइशुन आ जाता है जो कि कहता है कि कैथरीन क्या तुम सो चुकी हो, मैं कल जाने वाला हूँ, इसी वजह से मैं तुम्हें फेयरवेल कहने के लिए आया हूँ। तो कैथरीन इसे कहती है कि तो फाइनली तुम यहाँ पे आ गए, मैं तुम्हारे यहाँ पे काफी देर से इंतजार कर रही हूँ, मुझे लगा तुम ऐसे ही चले जाओगे। ताइशुन इसे कहता है कि आखिरकार तुमने इतने छोटे कपड़े क्यों पहन रखे हैं, तुम बीमार पड़ जाओगी, तुम्हें थोड़ा गर्म पानी पी लेना चाहिए, तुम ठीक हो जाओगी फिर। इसके बाद ये कहता है कि तुम्हारा शुक्रिया इतने दिनों तक मेरी हेल्प करने के लिए, अब मैं तुम्हें इतनी रात तक डिस्टर्ब नहीं करने वाला, तुम्हारा शुक्रिया और अपना ध्यान रखना, मैं जाने वाला हूँ कल। और तभी कैथरीन इसे अपना लव का कन्फेशन कर देती है। तो ताइशुन कहता है कि जो भी तुम कह रही हो मुझे नहीं लगता तुम वो कभी भी कहोगी, क्या फॉक्स ने तुम्हारे साथ कुछ किया है? ये कहती है ऐसा कुछ भी नहीं है। और हम देखते हैं इन दोनों के बीच में गुलू गुलू चालू हो जाता है। हमें फिर अगले दिन दिखाया जाता है जहाँ पे हम देखते हैं फिरो सिटी के बाहर यहाँ बेक्वीन ताइशुन से पूछ रही होती है कि क्या हुआ, तुम थोड़े अजीब से लग रही हो, तुम पूरी ट्रिप के दौरान बिल्कुल भी बात नहीं कर रहे थे, तुम काफी अनफोकस लग रहे हो, क्या कल तुम अच्छे से सोए थे? ये कहता है कि ऐसी कुछ भी बात नहीं है, कल मैं काफी अच्छे से सोया था। तब इनके सामने काल आ जाता है जो कि कहता है कि तुम दोनों कहीं पे भी नहीं जा रहे। तो यहाँ पे बेक्वीन कहती है कि आखिरकार तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई अकेले हमारे रास्ता रोकने की? तो ये कहता है कि मैं अकेला नहीं हूँ। और तभी हम देखते हैं यहाँ पे काल की मदर जेनी आ जाती है जो कि कहती है ये स्केर्ड स्वॉर्ड फेरो सिटी को बिलोंग करता है और तुम इसे कहीं पे भी नहीं ले जा सकते, उस स्वॉर्ड को मुझे दे दो और मैं प्रॉमिस करती हूँ कि ओनेसिस फैमिली तुम्हारे रास्ते के बीच कभी भी नहीं आएगी। तभी यहाँ पे कुछ लोग आते हैं और कहते कि नहीं, तुम स्केर्ड स्वॉर्ड के साथ अपनी लाइफ भी दोगे। ये पर्सन वोल्टन फैमिली का पल्पा होता है जो कि कहता है कि तुमने ट्रायल के दौरान दूसरों के डीमन कोर्स को चुराया और साथ ही साथ तुमने हमारे फैमिली के जॉन को भी मारा है।
यहाँ पे मेयर का फादर भी होता है जिसका नाम एलन होता है, जो कि कहता है कि तुमने मेरे बेटे को मारा है, मैं उसका बदला लेने के लिए आया हूँ तुमसे आज। तो ताइशुन कहता है कि तुमने सारा ब्लेम मेरे ऊपर डाल दिया। तो काल कहता है कि मैंने तो सिर्फ फैक्ट बोले है। तो ये कहता है कि मुझे फर्क नहीं पड़ता कि तुम सी रैंक के हो या फिर एस रैंक के, वो सब मेरे सामने सेम ही है और आज मैं इस जगह को छोड़ के जा रहा हूँ और जो भी मेरा रास्ता आज रोकेगा वो मेरे हाथों मरेगा। तो काल इसे कहता है कि तुम्हें अपने एरोगेंस पे थोड़ा काबू करना चाहिए, क्योंकि जो भी तुम्हारे सामने आज खड़े है वो एस रैंक के हंटर्स है, जो कि आज तुम्हें एक लेसन सिखाने वाले हैं। ताइशुन कहता है ऐसी बात है तो फिर ठीक है, अगर तुम मुझे लेसन सिखाना चाहते हो तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, मुझे अपनी ट्रिप को भी कंटिन्यू करना है इसके बाद। तो यहाँ पे पालापा कहता है कि वो इंसान जिसके अंदर बिल्कुल भी साइकिक पावर नहीं है, उसने एक ड्रैगन को मार दिया अपनी एक बुरी ताकतों की मदद से। मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि आखिरकार एक एस रंग की ताकत क्या होती है, जिसके बाद ये इसके ऊपर हमला कर देता है। तो ताइशुन कहता है तो तुम एक लाइटनिंग मैजिशियन हो, तुम मेरे सामने काफी ज्यादा कमजोर हो। जिसके बाद ताइशुन इसे दिखाता है कि आखिरकार असली लाइटनिंग मैजिशियन क्या होता है और ये इसके ऊपर हमला कर देता है अपने एक और वार से। और यहाँ पे एक बड़ा सा ड्रैगन आके इसके हमले को रोक देता है, जिसे ये देख के काफी ज्यादा हैरान हो जाता है। पर इससे पहले वो हमला इन सबको लगता है, यहाँ पे एलन अपनी शील्ड की मदद से सभी की जान बचा लेता है। पर इस हमले को झेलने के बाद एलन समझ चुका होता है कि जितना इन लोगों ने सोचा था ये लड़का उनसे कई गुना ज्यादा ताकतवर है, अगर इनके पास शील्ड नहीं होती तो शायद इनमें से किसी की जान यहाँ पे बच पाती। इसके बाद यहाँ पे जैनी इनसे पूछती है कि आखिरकार तुम दोनों को क्या हुआ, बूढ़े होने के साथ तुम दोनों के ऊपर क्या जंग लग गया है। पर यहाँ पे एलन इसे कहता है कि मैं तुम्हें सावधान कर रहा हूँ, वो लड़का काफी अबनॉर्मल है, तुम्हें थोड़ा सावधान रह के उसे लड़ना चाहिए। पर यहाँ पे जैनी कहती है कि उन्हें इस फैमिली के खून के अंदर ही लड़ना लिखा है, आखिरकार मुझे किसी यंगस्टर से डरने की क्या जरूरत है। अगर वो दोनों यहाँ से जिंदा वापस लौट गए तो हमारी तीनों फैमिली की काफी ज्यादा बेइज्जती होने वाली है, जो कि मैं बिल्कुल भी सहन नहीं कर सकती। इन दोनों की कहानी मैं आज यहीं पे खत्म कर दूंगी। ये फिर अपने वेपन का यूज करके ताइशुन और बेक्वीन के ऊपर हमला कर देती है। इसे लगता है ये दोनों सिंगल स्ट्राइक से मारे जाएंगे, पर ताइशुन इसके हमले को रोक लेता है, जो देख के ये काफी ज्यादा हैरान हो जाती है। वो सोचती है ये तो इम्पॉसिबल है, आखिरकार उसने मेरे हमले को कैसे रोका। तो ताइशुन इसे कहता है कि जिस वेपन से तुम मेरे ऊपर हमला कर रही हो, इस वेपन से तो कोई जानवर भी ना हारे, आखिरकार तुम्हें क्या लगता है तुम मुझे इस वेपन से हरा सकती हो। पर तुम्हारे कपड़े देख के तो लगता है ये काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। मैंने सुना है कि तुम नॉवेल्स की काफी वियर्ड फेटिश होती है, तुम्हारी ड्रेस मुझे काफी अच्छी लग रही है और ये काफी अच्छे दाम में बिक सकती है। ये फिर इसे नीचे खींच लेता है। तो जेनी से पूछती है कि आखिरकार तुम कर क्या रहे हो। ये कहता है कि मैं ज्यादा कुछ नहीं कर रहा, मैं काफी ज्यादा इंटरेस्टेड हूँ तुम्हारे कपड़ों में। इसकी बात सुन के जेनी को लगता है कि एक परवर्ट है, जिसके बाद किसी तरह जेनी अपने आप को इसके हाथ से छुड़वाने में कामयाब हो जाती है। और काल जब ये देखता है कि उसका प्लान फेल हो रहा है तो वो काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है। तब यहाँ पे ताइशुन कहता है कि तुमने बड़ी बड़ी बातें तो कह ली, पर आखिरकार तुम मेरे साथ कुछ कर क्यों नहीं रहे। अगर तुम लोग मेरे ऊपर हमला नहीं कर रहे हो तो मैं ही तुम्हारे ऊपर हमला कर देता हूँ। और हम देखते हैं ताइशुन यहाँ पे काल के ऊपर हमला कर देता है और कहता है कि ये स्वॉर्डमैनशिप मैंने दो ही दिन पहले सीखी है, तुम्हारे ऊपर यूज करना ये काफी अच्छा रहेगा।
और हम देखते हैं ताइशुन अपनी तलवारबाजी से काल के कपड़े फाड़ देता है, जिसे देखकर यहाँ पे काल काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है। एपिसोड की शुरुआत में हमें ताइशुन को दिखाया जाता है, जो कि कहता है स्वॉर्डमैनशिप से तुम्हारे कपड़े फट गए, ये कितनी शर्मनाक बात है तुम्हारे लिए। तो काल कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसी मेरे साथ ये करने की, मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं। तो ताइशुन कहता है कि चिंता मत करो, तुम्हारी मम्मी के साथ भी मैं यही करने वाला हूँ। और हम देखते हैं ये इसकी मदर के ऊपर हमला कर देता है, पर किसी तरह जैनी अपने आप को बचा लेती है और कहती है कि आखिरकार तुम ये सारी मूव्स क्यों कर रहे हो, आखिरकार तुम्हारा इंटेंशन क्या है, तुमने अब हद पार कर दिया, मैं तुम्हें दिखाऊँगी कि आखिरकार असली मैजिक क्या होती है, आज मैं तुम्हारी यहीं पे जान लेके रहूँगी। और हम देखते हैं जैनी इसके ऊपर हमला कर देती है। तो ताइशुन इसके हमलों से बचने के लिए यहाँ पे भागने लग जाता है। तो जैनी कहती है कि भागने का कोई फ़ायदा नहीं है, तुम इन हमलों से बच नहीं सकते। तभी ताइशुन बेक्वीन को कहता है कि हिलना मत, वहीं पे रुको, मुझे कुछ ढूंढना है। तो ये कहती है कि आखिरकार इस वक्त में तुम्हें क्या ढूंढना है। ताइशुन कहता है कि चिंता मत करो, ये मैजिक है, इसे मुझे बिल्कुल भी हट नहीं होने वाला। ये फिर जैनी के यहाँ पे आ जाता है और कहता है कि तुम यही सोच रही हो ना कि मुझे तुम्हारी बॉडी चाहिए, तो यही सोचो। जिसके बाद ताइशुन इसके ऊपर हमला कर देता है और इस हमले से जैनी के कपड़े फट जाते हैं और वो कहती है कि पवर्ड आखिरकार तुम मेरे साथ ये कैसे कर सकते हो। ये कहता है कि एक पवर्ड कहलाने के लिए ये इतना काफ़ी नहीं है, इससे मुझे बेटर करना पड़ेगा। और हम देखते हैं ये इसी की रोप से इसे पूरी तरह बाँध देता है। अभी यहाँ पे काल कहता है कि मेरी मदर को छोड़ दो, अगर तुमने उनके साथ कुछ भी करने की कोशिश की तो मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं। काल फिर पालपा और एलन को कहता है कि आखिरकार आप वहाँ पे खड़े खड़े क्या देख रहे हो, आप क्या मेरी मदर की ह्यूमिलेट होते देखते रहोगे। ये कहते हैं कि चिंता मत करो, हम अपनी अब पूरी पावर्स का यूज़ करने वाले। और हम देखते हैं यहाँ पे पल्पा और एलन अपनी पूरी पावर्स का यूज़ करके ताइशुन के ऊपर हमला करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो ताइशुन एलन को कहता है कि तुम तो एक माउंटेन जितने बड़े हो चुके हो। ये कहता है कि सिर्फ़ मेरी साइज़ नहीं बढ़ी है, मेरी ताकत भी बढ़ चुकी है, मैं अब दिखाऊँगा कि आखिरकार मैं गॉड लेवल का क्यों। जिसके बाद ये ताइशुन के ऊपर हमला कर देता है और इसे लगता है कि अब मारा गया क्योंकि इसने अपनी पूरी पावर्स का यूज़ कर दिया होता है। पर ताइशुन कहता है ये इतना बुरा नहीं था, वैसे तो ये सरप्राइजिंग अटैक था, पर आखिरकार तुम इन जैसी ताकतों के साथ अपने आप को गॉड कैसे कह सकती हो। तो एलन कहता है कि आखिरकार ये कैसे हो सकता है, मैं अनडिफिटेड नाइट हूँ, आखिरकार मैं तुम जैसे गवार के साथ कैसे हार सकता हूँ। तो यहाँ पे ताइशुन कहता है कि अभी अभी तुमने क्या कहा। ये कहता है कि मैंने तुम्हें गवार कहा। तो ताइशुन अपनी तलवार का यूज़ करके इसकी गर्दन काट देता और कहता है अपनी नेक्स्ट लाइफ में कुछ भी बोलने से पहले दस बार सोच लेना। एलन फिर बड़ी बॉडी के साथ यहाँ पे काल के ऊपर गिर जाता है, जिस वजह से काल भी यहाँ पे मारा जाता है। ताइशुन फिर पाल्पा के पास आ जाता है और कहता है कि तुमने अपना नाम क्या बताया। पाल्पा कहता है कि मेरा नाम लाइटिंग स्वॉर्डमैन पाल्पा है। तो ये कहता है कि चलो हम हम लड़ाई शुरू कर सकते हैं। पर पाल्पा यहाँ से भाग जाता है क्योंकि उसे समझ में आ चुका होता है कि अगर ये उसे लड़ा तो ये भी मारा जाएगा, जैसे कि एलन मारा गया। पाल्पा को लगता है कि ताइशुन उसका पीछा अब नहीं करने वाला क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा रफ्तार से चल रहा होता है। पर तभी इसके सामने ताइशुन आ जाता है जो कि कहता है कि आखिरकार तुम कहाँ जा रहे हो, तुम्हारे दोस्त अभी भी वहीं पे है। यहाँ पे पाल्पा इसे देख के काफ़ी घबरा जाता है, जिसके बाद ताइशुन इसकी गर्दन पकड़ लेता है और हेवनली स्ट्राइक दे के इसे मार देता है।
ये फिर चैनी को कहता है कि तुम्हारे कैंपेनियन ऑलरेडी हार चुके हैं, इसका मतलब हम जो चाहे वो तुम्हारे साथ कर सकते हैं। ये कहती है कि मैं प्रॉमिस करती हूँ, अगर तुमने मुझे यहाँ से जाने दिया तो मैं तुम्हें जो चाहे वो दे सकती हूँ। तो ताइशुन कहता है कि ठीक है, तुम्हें इस पेपर पे साइन करना है, जिसके बाद हम तुम यहाँ पे अकेले छोड़ के चले जाएंगे। ये कहती है इतने सारे स्पिरिचुअल स्टोन मेरे पास नहीं है, आखिरकार मैं क्या करूंगी। तो ये कहता है कि तुम्हारे अलावा तो और फैमिलीज भी है, अगर तुम्हारे पास नहीं है तो तुम उनसे मांग सकती हो। मुझे लग रहा है कि तुम्हारा बेटा अभी भी सांस ले रहा है, ये तुम्हारे ऊपर है कि तुम साइन करोगी कि नहीं। तो ये कहती कि ठीक है, मैं साइन करने के लिए तैयार हूँ। ये लोग फिर इसे साइन करा के यहाँ से चले जाते हैं, पर यहाँ पे जानी की रस्सियां इन लोगों ने खोली नहीं होती है, तो ये धीरे धीरे रगड़ के यहाँ पे काल की तरफ जाने लग जाती है। पर तभी इसके सामने कोई आ जाता है और हम देखते हैं ये डीमन लॉर्ड की सर्वेंट होती है, जो कि कहती है कि मुझे यहाँ से काफी ज्यादा स्पिरिचुअल एनर्जी के होने का एहसास हो रहा है, क्या वो cultivator यहीं पे था? पर जैनी कहती है इसके बारे में मुझे कुछ भी नहीं पता, मेरा बेटा मर रहा है, क्या तुम मेरा हाथ खोल सकती हो ताकि मैं उसे देख सकूं? ये कहती है कि ये हालत तुम्हारी उस cultivator ने ही की होगी, क्या तुम मुझे बता सकती हो कि आखिरकार वो किस डायरेक्शन में गया है? ये कहती है कि वो cultivator जिसके बारे में तुम बात कर रही हो उसके बारे में मुझे ज्यादा कुछ नहीं पता, पर वो काफी ज्यादा ताकतवर है, आखिरकार तुम उसे चाहिए क्या? ये कहती है कि मुझे उसकी जान चाहिए। ये कहती है कि हाँ वो इस साइड में गया है, अगर तुम अभी निकलोगे तो तुम उसे जल्दी पकड़ लोगी। तो ये कहती है कि ठीक है, जिसके बाद ये इसे यहीं पे छोड़ देती है। पर यहाँ पे ये कहती है कि मुझे तो खोलो, पर यहाँ पे ये डेविल इसकी बात नहीं सुनती और इसके ऊपर एक बड़ा सा पत्थर दे देती है, जिसकी वजह से इन सभी की जान चली जाती है। वहीं पे हमें ताइशुन के यहाँ दिखाया जाता है, जहाँ पे काफी देर चलने के बाद बेक्यून काफी थक चुकी होती है। तो ताइशुन कहता है कि आज हम यहीं पे आराम करेंगे, जिसके बाद ये मिलेनियम मिरर को निकाल लेता है और कहता है कि आज रात हम इसी के अंदर अपनी रात बिताने वाले हैं। ताइशुन फिर स्पिरिचुअल स्टोन्स के साथ अपनी कल्टीवेशन को शुरू कर देता है, पर वहीं पे बेक्वीन के मन में काफी अजीब ख्यालात आ रहे होते हैं। तो इस चीज को कम करने के लिए वो इस जगह से बाहर जाने का फैसला करती है और जैसे ही ये बाहर निकलती है इसके ऊपर एक बड़ा सा पत्थर कोई फेंक देता है, पर ये उसे डॉज कर लेती है और कहती है कि आखिरकार कौन है जिसने मेरे ऊपर हमला करने की कोशिश की, क्या तुम भी फेरो सिटी के वहां से हो? तभी इसके ऊपर कुछ गोलेम्स हमला कर देते हैं, पर ये इनके भी हमलों को डॉज कर देती है, जिसके बाद ये कहती है कि अपना असली रूप देखो, आखिरकार तुम छुप छुप के वार क्यों कर रही हो? और तभी वो डीमन इसके पीछे आ जाती है, जो कि कहती है कि तुम्हें पता भी है तुम्हें ढूंढने में मुझे कितना ज्यादा वक्त लगा, तुम्हें ढूंढने के लिए मैंने कितना ज्यादा इंतजार किया, पर फाइनली मैंने तुम्हें ढूंढ ही निकाला। क्या तुम वही cultivator हो जो कि घोस्ट वैली के वहां पे थी जिसने मेरे सर्वेंट को मारा था? इसकी ये बात सुन के बेक्वीन सोचने लग जाते हैं कि लगता है जिस मॉन्स्टर को हमने घोस्ट वैली के वहां पे मारा था ये उसी का बदला लेने के लिए आई है, पर लगता है अब तक इस ताइशुन से मिली नहीं है, तो मैं इसे बेवकूफ तो बना ही सकती हूँ। बेक्वीन फिर ऐसे कहती है कि आखिरकार तुम हो कौन और आखिरकार तुम्हें मुझसे चाहिए क्या? अगर तुम्हें cultivators के बारे में पता है तो तुम्हें मेरी ताकत के बारे में पता होगा। तो ये कहती है कि तुम अपने आप में काफी ज्यादा खोई हुई हो, लगता है मेरा गैस बिल्कुल सही था, तुम वही पर्सन हो और मैं यहाँ पे demon god के कहने पे तुम्हारी लाइफ लेने के लिए आई हूँ। ये फिर बेक्वीन के ऊपर हमला कर देती है और बेक्वीन इसका हमला खाने के बाद समझ आती है कि वो इसकी अपोनेंट नहीं है, क्योंकि ये उन लोगों से काफी ज्यादा ताकतवर है जिनसे ये लड़ी थी।
और ये इसे सीधे सीधे नहीं हरा सकती क्योंकि ये इसे काफी ज्यादा ताकतवर है। मैंने जितना सोचा था तुम उसे काफी ज्यादा कमजोर हो, क्या तुम्हारी स्पिरिचुअल एनर्जी खत्म हो चुकी है उन एस रैंक के लोगों से लड़ने के बाद? ये फिर एक बड़े से पत्थर का यूज करके बेक्वीन के ऊपर लगा देती है। तभी बेक्वीन कहती है कि मुझे तुमसे कुछ कहना है। तो ये कहते हैं कि अब अपनी लाइफ के बारे में भीख मांगने से कुछ नहीं होने वाला। बेक्वीन कहती है कि demon god के बारे में तुमने अभी अभी जो कहा, मैंने सुना है कि वो ग्रेट वॉर के दौरान मारा गया, पर आखिरकार वो वापस कैसे आ सकता है? ये इसे बताती है कि वो बेकार सी भविष्यवाणी जिसमें demon god एक cultivator के हाथों मारे गए वो एकदम बकवास थी। demon god दोबारा से रिबॉर्न हुए हैं। जब तक हम पॉल्यूटेड डेमोनिक आइटम्स को एक साथ जोड़ते गए demon god दोबारा से पैदा होंगे और दोबारा से अपनी ताकत को हासिल करके तीनों दुनियाओं में राज करेंगे। बेक्वीन फिर इसका शुक्रिया करती है ये सब बताने के लिए इसी, और ये कहती है कि कम से कम मुझे ये तो पता चला कि आखिरकार जोंग ताइशुन का दुश्मन कौन है। तो ये कहती है कि तुम्हारा मतलब क्या है और आखिरकार ये ताइशुन कौन है। बेक्वीन इससे कहती है कि मुझे पता है कि मैं तुम्हारी ओपोनेंट नहीं हूँ, पर मैं तुमसे हारने भी नहीं वाली क्योंकि औरतों से लड़ने में मैं काफी ज्यादा एक्सपीरियंस्ड हूँ। ये फिर इसे एक इल्यूजन में डाल देती है जहाँ पे demon god इसे प्रपोज कर रहा होता है और इतना अच्छा मौका दे के बेक्वीन यहाँ से जाने लग जाती है, पर तभी यहाँ पे वो मॉन्स्टर इसके ऊपर हमला कर देती है। ये कहती है कि आखिरकार तुमने मेरे इस चार्म को कैसे ब्रेक किया। तो ये डीमन इसे कहती है कि तुम्हें क्या लगा तुम्हारी इस छोटी सी ट्रिक से तुम मुझे हरा सकती हो। मैं demon god को काफी ज्यादा एडमायर करती हूँ और ये चीज दिखा के तुमने demon god की बेइज्जती किया, मैं तुम्हें आज नहीं छोड़ने वाली। और ये इसके ऊपर हमला कर देती है। बेक्वीन को लगता है कि उसका अंत आ गया। तब यहाँ पे ताइशुन आ जाता है जो कि कहता है कि मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है बाहर अकेले घूमना काफी खतरनाक हो सकता है। पर ताइशुन को ऐसे देख के काफी ज्यादा शौक हो चुकी होती है क्योंकि ताइशुन की शक्ल demon god से सिमिलर होती है। ये यहाँ पे सोच रही होती है कि लगता है इल्यूजन का असर मेरे ऊपर से अब तक गया नहीं है। जिसके बाद ये कहती है कि तभी मैं सोचूं कि आखिरकार एक औरत दूसरी औरत के साथ इतनी बुरी तरह टॉर्चर कैसे कर सकती है। तो तुम थे जिसने उस औरत को टॉर्चर किया, तुम वही cultivator हो जिसे मुझे मारने के लिए यहाँ पे भेजा गया है और आज मैं तुम्हें यहीं पे मार दूंगी। ये फिर अपनी पावर्स का यूज करके ताइशुन के ऊपर यहाँ पे मिट्टी के क्रिस्टल्स फेंक देती है। इसे लगता है कि ताइशुन कुछ ही देर में मारा जाएगा, पर इसे यहाँ पे कुछ भी नहीं हुआ होता है। तो ताइशुन कहता है कि तुमने कहा कि उन्हें फैमिली की जानी से तुम मिली थी, आखिरकार वो कैसी है, क्या वो सेफली घर पहुंच गई? मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, क्या तुम सुन नहीं रही हो क्या? जिसके बाद ताइशुन इसके ऊपर हमला कर देता है और वो हमला इसके पेट से बाहर निकल जाता है। और इस डीमन को इस चीज पे विश्वास नहीं हो रहा होता कि आखिरकार एक cultivator इतना ज्यादा ताकतवर कैसे है। तभी यहाँ पे ताइशुन इसे कहता है कि मैं तुमसे एक और बार पूछ रहा हूँ कि आखिरकार उन्होंने इस फैमिली की जानी के साथ क्या हुआ। ये इसे कहते हैं कि आखिरकार उसके बारे में तुम इतना ज्यादा चिंता क्यों कर रहे हो, वो तुम्हारी दुश्मन थी ना, मैं ऑलरेडी उसे मार चुकी हूँ। तो यहाँ पे ताइशुन काफी ज्यादा गुस्सा वाली नजरों से इसे देखने लग जाता है। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि आखिरकार ये इतना ज्यादा गुस्सा क्यों है। ताइशुन फिर इसे कहता है कि तुमने अभी भी क्या कहा, तुमने किसे मारा? और यहाँ से जो कहानी है वो टू भी कंटिन्यू हो जाती है। अगर आप यहाँ तक देख रहे हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और comment करना मत भूलना। हम ऐसी वीडियो बनाते रहते हो, होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो प्लीज लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना। और।